हेलो दोस्तों, आप सबों का स्वागत है d_education के यूट्यूब चैनल्स पे। मैं आप सबों का दोस्त धनजी। आज जुड़ चुके हैं फिर से हम लोग अपने super 25 के साथ, जिसमें कि साइंस और current affairs का सेशंस होता है। तो जल्दी से एक बार क्लास को शेयर कर दीजिए और सभी लोगों को जोड़ लीजिए। तो फटाफट से क्लास को शेयर करिए और क्लास में सभी लोगों को जोड़िए, ताकि जितने भी लोग हों जल्दी से जल्दी जुड़ सकें और क्लास को स्टार्ट किया जा सके। तो फटाफट से सभी लोग जुड़ जाएंगे और क्लास को स्टार्ट कर दिया जाए। और यह क्या है आपका साइंस का और current affairs का यह सैंतीस नंबर सेट है। यह लगातार सैंतीस सेट हो चुके हैं, आज छत्तीस सेट पहले हो चुके हैं। जिन लोगों ने पहले बार नहीं देखा है यह सैंतीसवां सेट है, इससे पहले छत्तीस सेट है, दिया जा चुका है। play list में जाके, play list में आप जाइएगा, वहाँ पे super 25 का एक play list का सेक्शन मिलेगा, जिसमें से कि आपको सैंतीस छत्तीस वीडियो इसका मिलेंगे और सारे के सारे वीडियो हैं, तो वहाँ से आप जाके देख सकते हैं। तो एक बार क्लास को फटाफट से शेयर कर दीजिए सभी लोग और क्लास को जल्द ही स्टार्ट कर दिया जाए। तो 10 सेकंड तक सबका वेट कर लिया जाए ताकि सभी लोग जुड़ जाएं और क्लास को स्टार्ट कर दिया जाए। तो एक बार जल्दी से सभी लोग शेयर करें क्लास को और उसके बाद क्लास को स्टार्ट कर दिया जाए। चलिए, और जुड़ते ही क्लास को शेयर कर दिया करें मेरे भाई सभी लोगों के पास, ताकि सभी लोग इससे जुड़ सकें और क्लास से ज़्यादा से ज़्यादा लोगों की फ़ायदा हो सके। चलिए, इससे पहले वाला वीडियो में एक दिन भोजपुरी सेशन हुआ था, वो थोड़ा मन किया था कि भोजपुरी में क्लास कराएं इसलिए, और ऐसा कोई बात नहीं है, हम लोग पढ़ेंगे जैसे पढ़ते हैं रोज़ और डिस्कशन करते चलेंगे और क्वेश्चंस को लेते चलेंगे। तो चलिए, आज का रहा पहला क्वेश्चन ए, आपको बताना है कि भार का एसआई इकाई और इकाई बराबर होता है किसका, आवेग के बल का, त्वरण का या द्रव्यमान का। तो आपको बताना है कि भार का एसआई इकाई किसके बराबर होता है इसको। एक और बात आपको इन्फॉर्मेशन दे दें कि कल सुबह, ठीक है, कल सुबह में एक वीडियो डाला जाएगा, मात्रक चैप्टर से होगा, ठीक है। कल एक वीडियो डाला जाएगा जो कि मात्रक चैप्टर से होगा, यूनिट से चैप्टर होगा, जिसमें कि हमने थ्योरी भी पढ़ाया है और उसका सत्तर क्वेश्चंस का सत्तर क्वेश्चंस का एमसीक्यू सेशंस भी है, ठीक है। थ्योरी प्लस आपका एमसीक्यू सेशन है, जो कि यह सत्तर क्वेश्चंस ऐसे शामिल किए गए हैं जो कि आरआरबी के द्वारा और आरआरसी के द्वारा पूछा गया। मतलब कि railway के जो एग्जाम हुए हैं जो कि सीबीटी पैटर्न पे हुए हैं, सोलह में एनटीपीसी हुआ था, उसके बाद जो इलेक्ट्रीशियंस हुआ, ड्राइवर्स का जो वैकेंसी है और group d जो पहले साल में हुआ था, उन सारे के सारे क्वेश्चंसों को उसमें इंक्लूड कर दिया गया है। तो उस वीडियो को ज़रूर जाके देखें मेरे भाई, क्योंकि उस वीडियो को अपलोड कर दिया जाएगा, कल सुबह वीडियो मिल जाएगा आपको और उसको देख लीजिएगा एक बार।
और उसमें क्योंकि सत्तर के सत्तर क्वेश्चंस आपको मिल जाएंगे और आइडिया भी हो जाएगा, जब भी आप भी फंसिए तो उसमें देख लीजिएगा। तो आइए इसको ले लेते हैं, इसका क्या होगा, इसको बनाते हैं और इसका क्वेश्चन हम लोग पढ़ते चलेंगे, फटाफट से आंसर देते चलेंगे और सभी लोग एक्टिव रहेंगे, कोई भागेगा नहीं। क्लास को हम जल्द ही ख़त्म कर सकते हैं, बशर्ते आप लोग ध्यान से सुनिए। भार का एसआई मात्रक क्या है? <clears throat> तो भार का एसआई, पहले तो मात्रक समझना होता है कि भार का, भार जो होता है, जो W होता है, वेट जो होता है, वे होता है mg। मतलब कि W बराबर mg। जो भार होता है मेरे भाई सब, भार का होता है द्रव्यमान गुणे गुरुत्वीय त्वरण। द्रव्यमान का होता है kg और g का होता है मीटर प्रति सेकेंड स्क्वायर। तो क्या हम भार को लिख सकते हैं kg metre second के पावर माइनस टू, दम लिख सकते हैं। अब रहा बात ना कि देखिए, बात समझिएगा कि जो मात्रक चैप्टर है, मात्रक चैप्टर से आपको दो तरह से क्वेश्चन हमेशा बना है। पहला तो यह डायरेक्ट क्वेश्चन बन के आ रहा है कि किसका कौन सा मात्रक है, और दूसरा यह बता रहा है, पूछ रहा है कि किस किस का मात्रक समान है, तो उसको आप एक बार जरूर देखिएगा और उसके लिए यहाँ पर लिखवा भी दे रहे हैं। तो भार का एसआई इकाई किसके बराबर होता है, तो बल के होता है, इसका राइट आंसर ले लीजिए। अब रहा बात कि किसका किसका भार, किसका किसका मात्रक समान होता है, उसको फटाफट से एक बार देख लेते हैं। तो देखिए, गति क्या है या चाल क्या है, क्या गति, चाल और वेग, यह तीनों का मान समान होता है। वेग, सॉरी, गति, चाल और वेग का मात्रक क्या होता है, समान होता है। फिर होता है संवेग और आवेग का, इसका मात्रक समान होता है। फिर होता है बल और भार का, बल और भार का सामान्य होता है। फिर होता है कार्य, ऊर्जा और बल आघूर्ण का, क्या बल आघूर्ण का, इसका भी समान होता है। जो लिखवा रहे मेरे बीबीआई भाई है, इसको पूछा है और फिर पूछेगा, बल और भार, कार्य, ऊर्जा और बल आघूर्ण, संवेग, आवेग। फिर उसके बाद होता है दाब, प्रतिबल, प्रत्यास्थता गुणांक, प्रत्यास्थता गुणांक, आयतन गुणांक, आयतन गुणांक, ठीक है, प्रत्यास्थता गुणांक, आयतन गुणांक, दृढ़ गुणांक, घनत्व गुणांक, ये सारे के सारे क्या हैं, इसके मान समान होते हैं। इस बातों को भी आप ध्यान में रखेंगे। हो गया।
तो इतना के इतना याद रखना है किसका, दाब का, दाब का, प्रतिबल का, प्रत्यास्थता गुणांक का, आयतन गुणांक का, दृढ़ गुणांक का, ये सारे का सारे का मान समान होता है। कार्य, ऊर्जा और बल गुण का समान होता है, बल और भार का समान होता है, संवेग और आवेग का समान होता है। क्या होता है, संवेग और आवेग का, गति और चाल और वेग, ये सारे के सारे क्या होते हैं, इनका एसआई इकाई क्या होते हैं, बराबर होता है। तो ले लीजिए, आपसे पूछा है भार के, तो भार और बल क्या होते हैं, समान होते हैं, तो इसका राइट आंसर यही हो जाएगा। आवेग है तो आवेग का होता है और संवेग का बराबर होता है। त्वरण के साथ किसी का नहीं, द्रव्यमान के साथ किसी का नहीं, ये इसका राइट आंसर रहा। ये रहा आपका दूसरा नंबर क्वेश्चन। दूसरा बताना है कि एक मजदूर भूमि से 15 केजी के सामान लेता है और उसे भूमि से एक पॉइंट इतने मीटर के ऊपर अपने सिर पर रखता है, तो उसके द्वारा सामान पर किया गया कार्य क्या होगा। आपको बताना है कि उसके द्वारा किया गया सामान्य कार्य क्या होगा, ठीक है, क्योंकि वह अपने कमा, कपार पे जो मतलब कि जो उसके सर पे है, माने अपने सर पर 15 केजी के वस्तु को रखा हुआ है। तो जल्दी से बताएंगे 155 जूल। और यहाँ पे किया गया कार्य पूछ रहा है, तो आपको हमेशा बताते हैं कि कार्य और ऊर्जा हमेशा सामान्य होता है। कार्य, ऊर्जा और बल आघूर्ण, क्या बल आघूर्ण क्या होंगे, समान होंगे। मतलब कि कार्य का भी मात्रक ऊर्जा का जूल का और बल आघूर्ण का मात्रक जूल होता है, तो सारे के सारे जूल है, क्योंकि यह काम करने की है। और यहाँ पे आपको 15 केजी दिया हुआ है, मतलब एम दे दिया हुआ है 15 केजी, ऊंचाई दे दिया है यानी हाइट दे दिया है 1 मीटर, और आपका जी का मान दिया हुआ है 10। और कार्य और ऊर्जा, जब कार्य कह रहा है मतलब ऊर्जा भी है, तो कार्य और ऊर्जा मतलब एम जी एच, क्या है, एम जी एच है। एम कितना है, 10 है, 1 है, इतना है। तो क्या करना है, 15 गुणे एक गुणे दस कर दो तो कितना हो जाएगा, डेढ़ सौ, डेढ़ सौ जूल क्या होगा इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो डेढ़ सौ जूल इसका राइट आंसर हो जाएगा। किस पे बना है, तो एम जी एच पे बना है। एम जी एच क्यों लगा, क्योंकि द्रव्यमान है, हाइट है और गुरुत्वीय त्वरण है, तो इसको एम जी एच पे बना लीजिएगा। अगला, किसी पदार्थ का मतलब कि किस पदार्थ का प्रति इकाई आयतन का द्रव्यमान क्या कहलाता है। आपको बताना है कि प्रति इकाई आयतन का द्रव्यमान क्या कहलाता है। ऊर्जा कहलाता है, घनत्व कहलाता है, द्रव्यमान कहलाता है या द्रव्य कहलाता है। तो ऊर्जा तो आपको पता होता है, कार्य करने की शक्ति को और कार्य करने की क्षमता को। तो जो कार्य करने की जो क्षमता होता है, जो क्षमता होता है, एफिशिएंसी होता है, उसको तो ऊर्जा कहते हैं, और जो दर होता है कार्य करने को उसको शक्ति कहते हैं। अब रहा बात कि प्रति आयतन में जो द्रव्यमान उपस्थित होता, तो आपको पता है कि जो घनत्व होता है द्रव्यमान बटे में क्या होता है? आयतन होता है। और इसका परिभाषा ऐसे ही दिया जाता है कि प्रति इकाई आयतन में उपस्थित जो द्रव्यमान होता है, इकाई आयतन में उपस्थित द्रव्यमान को हम क्या कहते हैं? घनत्व कहते हैं। और इसका एसआई मात्रक होता है केजी प्रति मीटर क्यूब इसका होता है। द्रव्यमान क्या होता है? तो किसी वस्तु में उपस्थित, किसी वस्तु या किसी भी पदार्थ में उपस्थित, किसी वस्तु में उपस्थित पदार्थ की जो मात्रा होती है वही उसका क्या होता है? द्रव्यमान होता है। मतलब कि कोई भी वस्तु में उपस्थित पदार्थ की जो मात्रा होती है उसको द्रव्यमान कहते हैं। द्रव्य एक वस्तु है, जैसे कि द्रव्य क्या है? एक वस्तु है। और ऊर्जा तो आपको बताई दी। अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। यह रहा आपका चौथा नंबर क्वेश्चन। बताइए कि यह चौथा क्वेश्चन का क्या होगा। 50 केजी के द्रव्यमान की कोई वस्तु है, 6 मीटर प्रति सेकंड, 6 मीटर के पर सेकेंड के वेग से, यहाँ प्रति है, 6 मीटर पर सेकंड के नियत वेग से गतिमान है, तो वस्तु का संवेग क्या होगा? तो मेरे भाई सबों को पता है, बताइए जल्दी से इसका आंसर करेंगे सभी लोग, सभी लोग इसका आंसर करेंगे। और अभी बताए ना कि संवेग और आवेग का एसआई मात्रक क्या होता है? समान होता है। संवेग और आवेग का एसआई मात्रक समान होता है मेरे भाई। और संवेग का P बराबर होता है एम भी, संवेग क्या होता है? P बराबर एम भी होता है मेरे भाई, और m होता है के जी और इसका होता है v, ठीक है। तो पहले तो m द्रव्यमान का के जी और v होना चाहिए वेग, तो इसका हो जाता है के जी मीटर सेकेंड इनवर्स। तो यहाँ पे एक सेकेंड इनवर्स है, ठीक है, यहाँ पे लिखा हुआ है, सॉरी यहाँ पे खुद लिख दिया गया है KG metre second inverse, KG second, KG प्रति मीटर है, ठीक है। यहाँ पे केजी मीटर सेकेंड इनवर्स है, मीटर सेकेंड या मीटर सेकेंड इनवर्स ऐसे बताना है। और P बराबर एम भी है मेरे भाई, तो m कितना दिया हुआ 50 केजी, तो 50 रख लेते हैं, और V मेरा कितना दिया हुआ है 6, तो 6 रख लेते हैं, गुणा करेंगे हो जाएगा 300। अब रहा बात कि संवेग का मात्रक क्या होता है, तो केजी मीटर सेकेंड इनवर्स होता है, तो केजी मीटर सेकेंड इनवर्स, इसका राइट आंसर ए हो जाएगा। अगला, औसत चाल और औसत वेग वस्तु के गति को दर्शाता है, किसके बताइए? औसत चाल हो और औसत वेग है वस्तु को दर्शाता है, बताइए। विशेष समय के एक विशेष अवस्था को, लंबाई में दूरी को, कम दूरी को या दिए गए समय अंतराल में औसत चाल और औसत वेग, बताइए कि औसत चाल और औसत वेग दर्शाता है किसको? चलिए बताइए। तो पता है आपको कि चाल बराबर होता है दूरी बटे में समय, ठीक है, दूरी बटे में समय, और वेग बराबर होता है विस्थापन बटे में समय। क्या होता है? विस्थापन बटे में समय होता है, ठीक है। चाल बराबर दूरी बटे में समय और वेग बराबर विस्थापन बटे में समय। और यहाँ पे आपका औसत चाल और औसत वेग है, तो यहाँ पे वस्तु के जो गति दर्शाता है किस अवस्था को, जो वस्तु के जो वेग और चाल जो है किसको दर्शाता है, तो उसके समय के एक विशेष अवस्था को नहीं, क्योंकि जो विस्थापन होता है एक निश्चित दिए गए समय अंतराल में उसके द्वारा तय की गई दूरी, यहाँ भी क्या है, समय अंतराल ही है, तो समय के विशेष अवस्था नहीं, लंबाई की दूरी भी नहीं, कम दूरी की भी नहीं, ये एक दिए गए अंतराल में, मतलब एक निश्चित दिए गए समय अंतराल में तय दूरी करता है। चाल क्या है? तो एक निश्चित समय अंतराल में तय की गई दूरी को चाल कहते हैं। और एक निश्चित दिशा में, एक निश्चित दिशा में तय की गई दूरी को समय, मतलब कि एक निश्चित समय अंतराल में एक निश्चित दूरा, दूरी तय करता है। चाल क्या कहते हैं? तो एक निश्चित दूरी, मतलब कि एक निश्चित समय अंतराल में तय की गई दूरी को हम क्या कहते हैं? चाल कहते हैं। और एक निश्चित दिशा में और निश्चित समय अंतराल में तय की गई दूरी को वेग कहते हैं। तो यहाँ पे दोनों में समय कॉमन है और समय अंतराल कॉमन होता है, तो यह दिए गए समय अंतराल को बताता है, इसलिए इसका राइट आंसर डी हो जाएगा। अगला, ब्रह्मांड में किन्हीं दो निकायों के बीच गुरुत्वाकर्षण बल पर निर्भर नहीं करता है। किस पे निर्भर नहीं करता है? तो बताना है किस पे निर्भर नहीं करता है। तो हमेशा बताते हैं कि जो एफ समानुपाती होता है M one into M two बटे में आर स्क्वायर, जब समानुपाती का साइन हटता है तो एफ चला जाता है और इसके बदले में गुरुत्वाकर्षण नियतांक आता है, जिसे M one into M two बटे में आर स्क्वायर कहा जाता है, ठीक है। यानी कि जो बल होता है उसके द्रव्यमान के गुणनफल के समानुपाती और उनके दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होता है। यानी कि जो गुरुत्वाकर्षण बल होता है, जो बल होता है उसके द्रव्यमान पर और उसके दूरी पर प्लस उसके गुरुत्वाकर्षण नियतांक पर मान रहता है। यानी कि कहेंगे कि जो गुरुत्वाकर्षण बल होता है तीन बातों पे निर्भर करता है, गुरुत्वाकर्षण नियतांक पे, उनके बीच के द्रव्यमान पे और उनके बीच की दूरी पर। तो उनके बीच के दूरी पर करता है, उनके बीच के द्रव्यमानों पर करता है, गुरुत्वाकर्षण नियतांक पर करता है, लेकिन उनके द्रव्यमानों का योग नहीं। यहाँ पे द्रव्यमानों के या गुणनफल होना चाहिए था, गुणनफल पे, ठीक है, द्रव्यमानों के गुणनफल पे, तो द्रव्यमानों के गुणनफल यहाँ पे राइट आंसर हो जाता। लेकिन उनके द्रव्यमानों के योग पे नहीं, उनके द्रव्यमानों के गुणनफल पे, गुरुत्वाकर्षण नियतांक पे, दूरी पे और उनके द्रव्यमानों के गुणनफल पर, इन तीनों पे करता है, जबकि उनके द्रव्यमान के योग पर निर्भर नहीं करता, उनके द्रव्यमान के गुणनफल पर निर्भर करता है, इसलिए इसका राइट आंसर बी हो जाएगा। अगला, यदि हम किसी दिए गए बल के क्षेत्र को बढ़ाते हैं तो इसके दाब क्या हो जाएगा?
ठीक है, जब आप क्षेत्र को बढ़ाते हैं, जब इसके क्षेत्र को बढ़ाते हैं तो दाब क्या हो जाएगा, तो बताना है दाब क्या हो जाएगा, बढ़ जाता है, कम हो जाता है, शून्य हो जाता है, अपरिवर्तित हो जाता है, तो बताइए। तो दाब को आपको पता है, दाब बराबर होता है बल बटे में क्षेत्रफल, और आपसे बोल रहा है और क्षेत्रफल, यानी कि जो दाब होता है बल के समानुपाती होता है और क्षेत्रफल के व्युत्क्रमानुपाती होता है। मतलब कि जब भी आपका ऊपर ऊपर वाले के साथ हो तो समानुपाती और नीचे के साथ हो तो व्युत्क्रमानुपाती होता है। मतलब कि जब ऊपर वाला बढ़ेगा तो दाब भी बढ़ेगा, लेकिन नीचे वाला बढ़ेगा तो दाब घटेगा। और यहाँ पे कह रहा है कि जो बल का क्षेत्र है उसको बढ़ा देते हैं, मतलब कि क्षेत्रफल जब बढ़ा देते हैं तो दाब क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। तो आपसे पूछा है दाब क्या हो जाएगा, तो कम हो जाएगा, क्योंकि आपसे पूछा कि क्षेत्रफल बढ़ाने पर जब क्षेत्रफल बढ़ेगा, जब यह नीचे वाला बढ़ेगा तो ऊपर वाला ही घट जाएगा, क्योंकि यह प्रोपोर्शनल है, क्योंकि यह ऐसे है, व्युत्क्रमानुपाती है और बल बटे में क्षेत्रफल है, तो यह क्या है, उल्टा है। तो जब यह बढ़ेगा तो ये घट जाएगा, यह घटेगा तो ये बढ़ जाएगा। तो क्षेत्रफल बढ़ाया है, इसका मतलब दाब क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। वहीं बल बढ़ाता तो दाब बढ़ जाता, बल घटाता दाब घट जाता। इस बातों को भी ध्यान में रखेंगे। अगला, पानी का क्वथनांक बिंदु कितना होता है, बताना है कि जो पानी है उसका क्वथनांक बिंदु यानी कि बॉइलिंग पॉइंट कितना होता है। 100 degree centigrade, 0 degree centigrade, 50 degree centigrade या 10 डिग्री सेंटीग्रेड। जिस तापमान पे जल क्या होता है, उबलना प्रारंभ कर देता है, उसको क्वथनांक बिंदु कहते हैं। ठीक है, बताइए। तो पानी का क्वथनांक सबको पता है कि पानी का क्वथनांक क्या होता है, 100 डिग्री सेंटीग्रेड, और पानी का हिमांक 0 डिग्री सेंटीग्रेड होता है। ठीक है, तो पानी का क्वथनांक कहेगा तो 100 डिग्री और हिमांक कहता है तो वे 0 डिग्री होता है। आइए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। बताइए कि एल्काइंस के मतलब कि एल्काइंस असंतृप्त हाइड्रोकार्बन जिसमें कार्बन कार्बन परमाणु के बीच एक तिहरा आबंध होता है, एक परमाणु का सामान्य सूत्र क्या है, एल्काइंस। आपको बताना है कि जिनमें दो कार्बनों के बीच तिहरा आबंध होता है उसका सामान्य सूत्र क्या है, बताइए। C N H two N plus two, C N H two N minus two, C N H two N minus one या C N H two N. तो आप लोग जल्दी से बताइए, तब तक से कुछ और बताते हैं, क्योंकि आपको पता है कि जब क्या हो, जब कार्बन कार्बन यानी दो कार्बनों के बीच, जब कार्बन कार्बन अणु के बीच सिंगल बॉन्ड होता है तो उसे संतृप्त हाइड्रोकार्बन कहते हैं। और जिन कार्बन अणुओं के बीच डबल बॉन्ड या ट्रिपल बॉन्ड होता है उसको, यानी कार्बन कार्बन के बीच डबल बॉन्ड या ट्रिपल बॉन्ड होता है उसको असंतृप्त कहते हैं।
मतलब कि जब कोई भी कार्बन के बीच सिंगल बॉन्ड होता है, जब दो कार्बन अणुओं के बीच सिंगल बॉन्ड होता है उसको हम संतृप्त हाइड्रोकार्बन, और जो दो अणुओं के बीच डबल बॉन्ड या ट्रिपल बॉन्ड होता है उसको असंतृप्त हाइड्रोकार्बन कहते हैं। यही बात आपको बताया है। तो ध्यान से देखिएगा, नीचे आ जाते हैं, नीचे थोड़ा सा समझा देते हैं, समझिए। अगर बात कहा जाए तो जो हाइड्रोकार्बन होता है, जो हाइड्रोकार्बन होता है, एक सेकेंड, जो हाइड्रोकार्बन होता है, क्योंकि ये हाइड्रोजन और कार्बन से मिला है इसलिए इसे हाइड्रोकार्बन कहते हैं। तो हाइड्रोकार्बन दो प्रकार से हम <clears throat> पहला तो एक संतृप्त हाइड्रोकार्बन, कौन? संतृप्त हाइड्रोकार्बन, और दूसरा होता है असंतृप्त हाइड्रोकार्बन। क्या? असंतृप्त हाइड्रोकार्बन। संतृप्त हाइड्रोकार्बन में एल्केन श्रेणी आता है, एल्केन श्रेणी के अंतर्गत जो रखे जाते हैं वे आते हैं। असंतृप्त में आते हैं एल्कीन और एल्काइन। क्या आते हैं? एल्काइन। एल्केन श्रेणी में असंतृप्त हाइड्रोकार्बन, जबकि एल्कीन और एल्काइन असंतृप्त हाइड्रोकार्बन है। संतृप्त हाइड्रोकार्बन में जो एल्केन श्रेणी आता है इसमें सिंगल बॉन्ड होता है, एल्कीन में डबल बॉन्ड और एल्काइन में ट्रिपल बॉन्ड होता है। अब आते हैं एल्केन का सबको पता सूत्र होता है कि C N H two N plus two होता है। एल्कीन किनने के लिए कहेगा कुछ नहीं खरीदेंगे, C N H two N होता है, और एल्काइन यानी कि C N H two N minus two होता है। तो आपसे क्योंकि एल्काइन का C N H two N minus two होता है उसमें triple bond, C N H two N में डबल बॉन्ड और C N H two N plus two में सिंगल बॉन्ड होता है। अब आते हैं आपके क्वेश्चंस की ओर। अब आपके क्वेश्चंस को बन जाएगा, क्वेश्चंस बनाइए। क्वेश्चंस आपसे पूछा है कि एल्काइंस है, एल्कीन्स है, ठीक ना, एल आता है ना एल्केन, एल्कीन, एल्काइन। तो एल्काइंस है असंतृप्त हाइड्रोकार्बन है, दम बात सही है। एल्काइंस जो होता है असंतृप्त हाइड्रोकार्बन होता है, सही बात है, असंतृप्त हाइड्रोकार्बन है जिसमें दो कार्बन परमाणुओं के बीच तिहरा बंध है। बात ये भी सही है कि एल्काइंस में एक असंतृप्त हाइड्रोकार्बन है और उनके बीच तिहरा बंध होता है। तो आपसे सामान्य सूत्र पूछ रहा था कि एल्काइंस का क्या होगा, तो आपको पता है ये तो एल्केन का हुआ, ये हुआ एल्काइंस का, क्या हो जाएगा यह एल्काइंस का, और यह किसका हुआ एल्केन का हुआ, ठीक है। और यह किसका होता है एल्केन एल्कीन का, यह किसका होगा एल्कीन का होगा। अब यह रहा बात कि C N H two N minus one किसका होता है, C N H two N minus one, तो इसमें से हाइड्रोक्सिल इसमें से इसमें से घटाया है, तो ऐसा नहीं होता है, बशर्ते ए, ए और ए तीन को याद रखना है, बाद बाकी कुछ नहीं याद रखना है। आगे भागिए। सी एन जी में मुख्य घटक क्या होता है आपको बताना है। सी एन जी में मुख्य घटक क्या होता है, मीथेन, इथ, इथ, ईथेन, एथेन, ब्यूटेन या प्रोपेन, मीथेन, इथेन, प्रोपेन, बताइए मीथेन, इथेन, प्रोपेन, ब्यूटेन बताना है कि जो सीएनजी होता है उसमें क्या होता है, जो सीएनजी गैस होता है उसमें क्या होता है, मीथेन होता है, इथेन होता है, ब्यूटेन होता है या प्रोपेन होता है, जल्दी से बताएंगे। तो सीएनजी करना है, बताइए कि सीएनजी में क्या होगा। और आप सबको पता होता है कि जो एलपीजी होता है, लिक्विड पेट्रोलियम जो गैस होता है, इसमें क्या होता है, तो इसमें होता है आपका प्रोपेन, ब्यूटेन और आइसोब्यूटेन, आइसोब्यूटेन। और सबसे पूछता है कि एलपीजी में मुख्य गैस कौन है, तो ब्यूटेन होता है। अब उसी प्रकार सीएनजी का पूछा है, तो आपसे पूछ रहा है कि सीएनजी में बताइए कि सीएनजी में क्या पाए जाते हैं, तो सीएनजी में तो पाया जाता है मीथेन, क्या होता है सीएनजी में पाया जाता है मीथेन, एथेन और प्रोपेन, ठीक है। इसमें ब्यूटेन नहीं पाया जाता है, मीथेन, इथेन और प्रोपेन। जबकि जो एलपीजी गैस होता है उसमें प्रोपेन, ब्यूटो, ब्यूटेन और आइसोब्यूटेन होता है। तो याद रखिएगा रखिएगा कि एलपीजी में प्रोपेन, ब्यूटेन और आइसोब्यूटेन होता है, जबकि सीएनजी में क्या होता है, मीथेन, इथेन और प्रोपेन होता है। तो मीथेन, इथेन और प्रोपेन होता है। आपसे पूछा है कि मुख्य घटक क्या है, तो मुख्य घटक मीथेन होता है। इसमें क्या होता है, सामान्यतः मीथेन इसमें 75 से 85% जो होता है आपका मीथेन ही होता है, और एलपीजी में सामान्यतः जो होता है अधिकतर वह ब्यूटेन देखने को मिलता है। तो याद रखिएगा सीएनजी का मुख्य घटक पूछे कि मुख्य क्या होता है, तो वह मीथेन होता है, जबकि एलपीजी में ब्यूटेन होता है। इस बातों को भी ध्यान में रखिएगा। इसमें भी प्रोपेन है, इसमें भी प्रोपेन है, तो इसमें भी कुछ मात्रा में प्रोपेन होता है और इसमें भी कुछ मात्रा में प्रोपेन होता है। अब कभी-कभी आता है कि एलपीजी के गैस के रिसाव को पता लगाने के लिए उसमें मिथाइल के मार्केप्टन्स का प्रयोग किया जाता है, यानी सल्फर के यौगिक का भी प्रयोग किया जाता है। ये सारे के सारे क्वेश्चन आपसे बन सकते हैं और बनते भी हैं। आइए अगला, निम्न में से किस यौगिक में सबसे अधिक परमाणु होते हैं? परमाणु है, आपको बताना है कि किसमें सबसे अधिक परमाणु है। बताइए, H A N O two, C O two, H O two, S O four, C A O two. तो बताइए, यह तो हुआ आपके कार्बन डाइऑक्साइड, सल्फ्यूरिक एसिड या सी ए ओ एच टू। तो देखिए, आपको परमाणुओं की अधिक परमाणु को बताना है तो गिनना होता है, गिनिए तो गिनिएगा तो कितना होगा, गिनिए जल्दी से। तो हाइड्रोजन एक, नाइट्रोजन एक, ठीक है, हाइड्रोजन एक, नाइट्रोजन एक और ऑक्सीजन दो, तो कितना हो गया, हाइड्रोजन एक, नाइट्रोजन एक, दो और ऑक्सीजन दो, तो दो दो कितना हो गया, चार हो गया। इसमें कितना हुआ तो का-, कार्बन डाई यानी कार्बन के एक और ऑक्सीजन के दो, तो कितना हो गया, तीन।
इसमें करिएगा तो हाइड्रोजन के दो, सल्फर के एक और ऑक्सीजन के चार, तो दो एक तीन, तीन चार सात। इसको जोड़िएगा तो दो इसमें क्योंकि कोष्टक बंद करके गुणा किया हुआ तो कैल्शियम का एक, ऑक्सीजन का इसमें दो हो जाएगा और हाइड्रोजन का भी दो हो जाएगा, तो दो दो चार एक कितना हो गया पाँच। अब बताइए आप कि निम्न में से किस यौगिक में सबसे अधिक परमाणु दिखाई दे रहे हैं? इसमें चार है, इसमें तीन है, इसमें सात है, इसमें पाँच है। तो कहिएगा कि H two S O four में जो है यह क्या है, आपके H two S O four जो है क्या है, यह आपके H two S O four में सबसे अधिक परमाणु होता है। तो ये चलिए आगे बढ़ते हैं। परमाणु के नाभिक में बताइए कि परमाणु के नाभिक मॉडल को पहली बार किसके द्वारा वर्णन किया गया था? यहाँ पे बताना है कि किसके द्वारा वर्णन किया गया था। परमाणु के नाभिकीय मॉडल को पहली बार किसके द्वारा किया गया था? अर्नेस्ट रदरफोर्ड को, नील्स बोर को, दिमित्रो मेंडलीफ को या लुइस पाश्चर को? आपको बताना है कि परमाणु नाभिक को पहली बार किस, मतलब कि परमाणु नाभिक मॉडल को पहली बार किसके द्वारा दिया गया था? रदरफोर्ड, नील्स बोर, दिमित्रो मेंडलीफ ने या लुई पाश्चर ने? जल्दी से जल्दी आपको आंसर करना है कि इसका राइट आंसर क्या हो जाएंगे। चलिए आंसर करिए। तो आप सबों को पता है कि परमाणु के नाभिक की खोज किसके द्वारा किया गया था? तो वे अर्नेस्ट रदरफोर्ड के द्वारा किया गया था। किसके द्वारा किया गया था? अर्नेस्ट रदरफोर्ड, नील्स बोर और दिमित्रो मेंडलीफ और लुई पाश्चर, लुई पाश्चर और दिमित्रो मेंडलीफ, नील्स बोर नहीं है, इसका राइट आंसर रदरफोर्ड हो जाएगा। अगला, उस पद, उस पद को पहचान करिए जो निम्नलिखित समूह से संबंधित नहीं है। नियॉन, क्रिप्टॉन, प्लेटिनम या आर्गन, यानी कि कौन सा समूह है जो कि समूह से संबंधित नहीं है? नियॉन, क्रिप्टॉन, प्लेटिनम या आर्गन। नियॉन का परमाणु संख्या आपका होता है दस, क्रिप्टॉन का होता है आपका कितना? क्रिप्टॉन का होता है छत्तीस और आर्गन का कितना होता है? तो आर्गन का होता है अठारह। नियॉन का दस, छत्तीस, अठारह। और आपसे कभी कभी पूछता है कि प्लेटिनम का परमाणु संख्या कितना होता है? तो अठारह, अठहत्तर। कितना? प्लेटिनम के परमाणु संख्या कितना होता है? अठहत्तर होता है। और अब इसमें रहा कि पहचान कैसे करेंगे कि किस समूह से नहीं है, तो आपको पता है कि helium, neon, helium, neon, argon, krypton, xenon, xenon और रेडॉन, ये सारे के सारे क्या हैं? अक्रिय गैस के श्रेणी हैं। तो आपको नियॉन भी दिखाई दे रहा है, क्रिप्टॉन भी दिखाई दे रहा है और आर्गन भी दिखाई दे रहा है। ये सारे के सारे आपके अक्रिय गैस हैं, जिसको कि आप शून्य वर्ग के समूह या अठारह वर्ग के समूह या अक्रिय गैस या नोबेल गैस के नाम से भी जानते हैं। और इस वर्ग के जो तत्व होते हैं उदासीन होते हैं और रंगहीन होते हैं, गंधहीन होते हैं, उदासीन परमाणु होते हैं। तो ये सारे के सारे आपके बनते हैं। तो प्लेटिनम इस वर्ग के धातु नहीं है, प्लेटिनम जो होता है आपके इस वर्ग के धातु नहीं होता है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अपने बढ़ते हुए अधातु के गुण के क्रम में निम्न तत्वों को व्यवस्थित करिए। कौन सा, मतलब कि यहाँ पे दिया हुआ है लिथियम है, ऑक्सीजन है, कार्बन है, बेरिलियम है, और बेरिलियम के बाद उसके बाद क्या है आपके एफ जो है जिसको कि फ्लोरीन कहते हैं। आपको बताना है कि उनके बढ़ते हुए अधातु गुण के क्रम बताना है कि अधातु गुण निम्न में से कौन से उनके बढ़ते क्रम हैं। तो फटाफट से इसका आंसर करेंगे कि कौन सा अधातु के बढ़ते गुण का क्रम है, तो जल्दी से करिए। चलिए फटाफट से इसका आंसर करेंगे मेरे भाई, क्या होगा। और आप सबों को पता होना चाहिए, पहले परमाणु क्रमांक पता होना चाहिए कि जो लिथियम लिखा हुआ है, जो लिथियम लिखा है इसका परमाणु क्रमांक तीन और कार्बन का छः, लिथियम का तीन, कार्बन के छः, ऑक्सीजन का आठ, बेरिलियम जो लिखा हुआ इसका चार होता है, और एक दो तीन चार, एक दो तीन चार पाँच, यानी एक फ्लोरीन है और फ्लोरीन का होता है कितना, नौ। तो तीन चार पाँच छः आठ नौ है। और आपको पता है कि लिथियम का तीन, बेरिलियम का चार, कार्बन का कितना होता है छः, ऑक्सीजन का आठ, फ्लोरीन का नौ है। और आपसे यहाँ पूछा है कि अधातु गुण क्रम उनको बढ़ते क्रम में बताना है, यानी कि जो अधातु है सबसे बड़ा अधातु कौन होगा और उनके बढ़ते क्रम में बताना है, यानी कि बढ़ते क्रम में ऑर्डर होना चाहिए कि सबसे बड़ा अधातु कौन है और सबसे छोटा अधातु। बढ़ते क्रम मतलब कि छोटे से बड़ की ओर, सबसे छोट वाला पहले, उसके बाद दूसरा छोट वाला। तो आपको पता है कि पीरियोडिक टेबल में जो बाएं तरफ होता है और पीरियोडिक टेबल में दाएं तरफ, बाएं तरफ हम धातु को रखते हैं और दाएं तरफ हम अधातु को रखते हैं। तो आपको पता है कि जब हम बाएं से दाएं की ओर जाते हैं तो क्या होता है, धात्विक गुण कम होने लगता है और अधात्विक गुण बढ़ने लगता है। क्योंकि जब हम इधर जाएंगे, जब इधर जाएंगे तो अधात्विक गुण क्या होता जाएगा, बढ़ता चला जाएगा। क्या होता चला जाएगा, बढ़ता। यानी कि बाएं से दाएं की ओर जाने पर जो है आपका जो अधात्विक गुण है क्या हो जाता है, बढ़ता चला जाता है और धात्विक गुण घटता चला जाता है। क्योंकि आप धातु से अधातु की ओर जा रहे हैं तो आपका धातु वाला गुण कम होता जाएगा और अधातु का गुण क्या होता जाएगा, बढ़ता जाएगा। और मेरे भाई लिथियम, बेरिलियम, कार्बन, ऑक्सीजन और फ्लोरीन एक ही आवर्त के तत्व है। क्या है ये सारे के सारे जो हैं beryllium, lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine, neon, ये सारे के सारे किसके, तो वर्ग दो के तत्व हैं। और वर्ग दो के तत्व हैं तो वर्ग दो में पहले तो तीन आएगा, चार, उसके बाद छः, उसके बाद आठ और उसके बाद नौ। अब रहा बात कि चार, तीन, चार, छः, आठ, नौ यह वर्ग दो, सॉरी दो, आवर्त दो के तत्व हैं, आवर्त दो के तत्व तीन, चार, छः, आठ, नौ हैं। तो अब रहा बात कि बाएं से जब दाएं जाते हैं तो अधात्विक गुण क्या होता है, बढ़ता है। तो अधात्विक गुण जब बढ़ता है तो कहेंगे कि लिथियम जो है सबसे कम अधात्विक गुण पाया जाएगा। उसके बाद होगा किसका, लिथियम है तीन, फिर बेरिलियम है चार, तो कहेंगे उसके बाद बेरिलियम होगा, क्योंकि अधातु के श्रेणी में बेरिलियम लिथियम से क्या होगा, बड़ा होगा। उसके बाद बेरिलियम के बाद कार्बन का, उसके बाद ऑक्सीजन का, और उसके बाद किसका होगा, फ्लोरीन का। यानी कि सबसे अधिक, सबसे बड़ा परमाणु जो अधातु होगा फ्लोरीन होगा, उसके बाद ऑक्सीजन होगा, उसके बाद कार्बन होगा, उसके बाद बेरिलियम होगा, उसके बाद लिथियम होगा। तो इसका राइट आंसर बिहार हो जाएगा, क्योंकि बाएं से दाएं जाने पर धात्विक गुण घटता है और अधात्विक गुण बढ़ता है। तो यह क्या है, लिथियम, बेरिलियम, कार्बन, ऑक्सीजन और फ्लोरीन, इसका यह क्या है, क्रम है। तो इसका राइट आंसर बिहार हो जाएगा। अगला बताना है कि x का पीएच मान नौ है, मतलब कि x का पीएच मान नौ है और y का पीएच मान दो है, z का पीएच मान छः है और है, तो a का पीएच मान तेरह है। तो आपको बताना है कि निम्नलिखित में से किस जोड़े में मजबूत एसिड और मजबूत बेस हैं। आपको बताना है कि ऑप्शन ए में है, यहाँ पे आंसर भी आ गया है, ऑप्शन ए में है क्या, एक्स और ए, वाई में है वाई, सी ऑप्शन में है वाई जेड, बी में है ए वाई और ए वाई। तो आपको बताइए कि इसका राइट आंसर क्या होगा और इसको कितने लोग कर पाते हैं, देखते हैं फटाफट से इसका करिए कि x का पीएच मान नौ है और y का मान दो है, तो बताना है कि कौन सा जोड़ा मजबूत एसिड और मजबूत क्षार का है, यानी बेस का है। तो फटाफट से इसका आंसर करेंगे। और आप सबों को पता होता है, आप सबों को पता होता है कि जिस पीएच मान, जिसका पोटेंशियल ऑफ हाइड्रोजन सात होता है वे होता है उदासीन। सात से बाएं तरफ जाने पर अम्लीयता बढ़ता है, अम्लीयता बढ़ता है, और सात से यानी कि उदासीन से हम जब दाएं ओर जाते हैं, यानी कि दाएं ओर जाते हैं तो क्षारीयता बढ़ता है। ठीक है, उदासीन से हम जब बाएं ओर जाते हैं तो अम्लीयता बढ़ता है, जब उदासीन से जब हम दाईं ओर जाते हैं तो क्षारीयता बढ़ता है। और सात की ओर आए, बाएं से उदासीन की ओर आइए या क्षार से उदासीन की ओर आइए, दोनों स्थिति में घटता है। इसका मतलब कि जिसका पीएच मान सबसे कम होगा, जिसका पीएच मान सबसे कम होगा वह सबसे मजबूत अम्ल होगा, और जिसका पीएच मान सबसे अधिक होगा वे सबसे अधिक क्षार, बढ़िया क्षार होगा, मजबूत क्षार होगा। तो आपको छांटना है कि सबसे कम पीएच मान किसका है, तो सबसे कम पीएच मान वाला यहाँ पे दो दिखाई दे रहा है, यानी जिसका y है, y का पीएच मान जो है कितना है, दो है।
और सबसे अधिक किसका दिखाई दे रहा है, तो सबसे अधिक ए का पीएच मान दिखाई दे रहा है, क्योंकि ए का पीएच मान जो है कितना है, तो ए का पीएच मान तेरह है। तो वाई और ए देखिए किसमें शामिल है, तो वाई और ए जो है आपके ऑप्शन नंबर बी में शामिल है, क्योंकि आपको मजबूत अम्ल जो होना था तो जिसका पीएच मान सबसे कम वह मजबूत अम्ल, और जिसका पीएच मान सबसे अधिक वह क्या होगा, मजबूत क्षार होगा। तो यह ए में तेरह है और वाई में टू है, तो इसलिए ए और वाई हो जाएगा। अगला, निम्नलिखित में से कौन सा कथन अम्ल के बारे में सत्य नहीं है? आपको बताना है कि कौन सा कथन जो है अम्ल के बारे में सत्य नहीं है। यह जलीय माध्यम तरल अवस्था में H यानी H plus ion है, हाइड्रोजन आयन निर्माण करता है। यह स्वाद में कड़वा होता है। यह नीले लिटमस पत्र को लाल कर देता है। H2CO2 लवण के निर्माण करने के लिए धातु और बाइकार्बोनेट के साथ अभिक्रिया करता है। आपको बताना है कौन सा अम्ल के बारे में सत्य नहीं है। तो फटाफट से आंसर करिए कि कौन सा सत्य नहीं है। तो जल्दी बताइए, जब भी सत्य कथन चुनने के लिए दे सत्य नहीं है तो पहले सत्य कथन आपको पता करना होता है कौन कौन से सत्य कथन है, उसको पहले हटाइए। तो आपको पता है कि जो अम्ल होता है जल में घुल के H plus ion देता है, एकदम यह बात तो सत्य है। यह स्वाद में कड़वा होता है, नहीं, यह स्वाद में खट्टा होता है। जो कड़वा होता है वे क्षार होता है। तो अम्ल स्वाद में खट्टा होता है और यह बोला है कि अम्ल स्वाद में कड़वा, यह बात क्या है, गलत है और गलत कथन ही चुनना था। तो कौन सा सत्य कथन नहीं है, तो बी ऑप्शन। यह कड़वा बोल रहा है, कड़वा नहीं होता है, अम्ल स्वाद में खट्टा होता है, कड़वा जो होता है वह क्षार होता है। अम्ल जो होता है नीले लिटमस पत्रों को लाल करता है, दम बात सत्य है। और जब अम्ल धातुओं के साथ अभिक्रिया करता है तो हाइड्रोजन गैस और CO2 और लवण का निर्माण करता है, दोनों बात सत्य है। यानी कि जब हाइड्रोजन, जब धातु जो है, धातु मतलब कि जब अम्ल धातु के साथ या उनके जो बाइकार्बोनेट्स हैं उनके साथ अभिक्रिया करता है तो हाइड्रोजन CO2 और लवण का निर्माण करता है। इस बातों को भी ध्यान रखेंगे। यह तीनों के तीनों क्या हैं, सत्य हैं, असत्य कथन वही था। यदि मनुष्य के गुणसूत्रों की संख्या छियालीस हो तो मनुष्य की दैहिक कोशिका कितने गुणसूत्र विद्यमान होंगे? आपको बताना है कि जो मनुष्य के गुणसूत्रों में गुणसूत्रों की संख्या छियालीस होती है तो मनुष्य के दैहिक गुणसूत्रों के में कोशिकाओं में कितने गुणसूत्र विद्यमान होता है? तेईस, चौबीस, छियालीस या अड़तालीस? जल्दी से बताइए, जल्दी से बताइए। और एक क्वेश्चन आपको कंफ्यूज करने के लिए दिया हुआ है, ठीक है। यह क्वेश्चन जो है कंफ्यूजिंग क्वेश्चन करने के लिए दिया है ताकि आप सोचिएगा कि यदि मनुष्य के गुणसूत्रों की संख्या छियालीस होती है, दम बात सही है, और मनुष्य के दैहिक कोशिकाओं में कितने गुणसूत्र होंगे, छियालीस ही होंगे।
अभी कितना लोग ये सोचेगा कि छियालीस है, अब फिर छियालीस आंसर नहीं होगा, कहीं ना कहीं इसमें लोच किया होगा, तो कोनो मारेगा तेईस, कोनो चौबीस, कोनो अड़तालीसों मारेगा। तो यहाँ वही बात है, कहा कि एक मनुष्य में, मनुष्य जो प्रजाति हैं उनमें छियालीस गुणसूत्र होते हैं और मनुष्य की जो दैहिक कोशिकाएं होती हैं उसमें छियालीस गुणसूत्र होते हैं, और जोड़ी कहता तो तेईस जोड़ी होता। तेईस जोड़ी में बाईस जोड़ी जो होता है क्या होता है, आपके ऑटोक्रोमोसोम होता है, ऑटोक्रोमोसोम होता है, और जो तेईसवां जोड़ी होता है, एक जोड़ी जो एक्स वाई होता है उसको हम लिंग क्रोमोसोम कहते हैं। इस बातों को भी आप जानते हैं। अगला, एक अंग्रेजी प्रकृतिविद और भौगोलिक भूवैज्ञानिक जीवन का क्या है, कुछ नहीं कहा है, बस याद याद रखना है कि विकासवाद के सिद्धांत को किसने उनका योगदान दिया था, किसे, डार्विन ने, मेंडलीफ ने, या विटकर ने, या बताइए कि लीनियस ने, कौन है, किसके द्वारा जो है आपको विकासवाद के सिद्धांत को दिया गया था। एक अंग्रेजी प्रकृतिवाद, तो सबको पता है कि विकासवाद के सिद्धांत को किसने दिया था, तो चार्ल्स रॉबर्ट डार्विन के द्वारा दिया गया था। ठीक है, तो चार्ल्स चार्ल्स रॉबर्ट डार्विन के द्वारा क्या दिया गया था, तो विकासवाद के सिद्धांत को दिया गया था। अगला, आप उस जीव को किस जगत में रखेंगे जो एक कोशिकीय यूकैरियोटिक या सुकेंद्रिक प्रकाश का संश्लेषक है, कवक है, प्रोटिस्टा है, मोनेरा है या प्लांटी है। बताना है कि आप उस जीव को किस जगत में रखेंगे जो एक कोशिकीय यूकैरियोटिक और सुकेंद्रीय और प्रकाश संश्लेषक, मतलब कि एक कोश, पहला तो कहा कि वह किस जगत में रखिएगा जो एक कोशिकीय होता है, यूकैरियोटिक या सुकेंद्रीय होता है, और वह प्रकाश संश्लेषक भी होता है जो कि प्रकाश के तहत ही अपना भोजन बना लेता है। तो आपको पता है कि प्लांटी जगत, मोनेरा जगत, प्रोटिस्टा या कवक, तो प्लांटी जगत और जंतु जगत यह बहुकोशिकीय जंतु होते हैं, तो इसमें तो कोई संभावना ही नहीं बनता है। अब रहा बात कवक, प्रोटिस्टा, मोनेरा, आपको बताना है कि कौन सा एकोशिकीय यूकैरियोटिक सुकेंद्रीय प्रकाश संश्लेषक है, कवक, प्रोटिस्टा, मोनेरा, आप बताइए कि क्या होगा इसमें। चलिए करिए आंसर इसका, तब तक से हम आपको मोनेरा, प्रोटिस्टा और कवक बता देते हैं। सुनिए, मोनेरा के बारे में कुछ बातें सोच सुन लीजिएगा और याद भी रखिएगा, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चंस आपको बने हैं और आपको याद रखना होता है। ठीक है, मोनेरा की अगर बात कहा जाए ना कि जो मोनेरा जगत है, यह पहला क्वेश्चन बनता है कि इसमें सबसे प्राचीन क्या, इसमें इसमें सबसे प्राचीन, सबसे प्राचीन का मतलब सबसे पुराना, सबसे प्राचीन और सरल, सबसे प्राचीन यानी कि सबसे पुराना और सरल प्रैकैरियोटिक कोशिका रखा गया। यूकैरियोटिक कोशिका होता है जिसमें कि मानव जीव जंतु आते हैं, तो इसमें प्रैकैरियोटिक कोशिका, प्रैकैरियोटिक कोशिका पाया जाता है।
ठीक है। तो जो मोनेरा जगत में होता है इसमें सबसे, क्योंकि मोनेरा जगत सबसे पुराना जगत है और इसमें प्राचीन, सरल और प्रैकैरियोटिक कोशिका पाए जाते हैं, ठीक है। इसके एग्जाम्पल की अगर बात कहा जाए तो इसके एग्जाम्पल आते हैं जीवाणु, क्या आते हैं? जीवाणु, नील हरित शैवाल, नील हरित शैवाल, ठीक है, जीवाणु, नील हरित शैवाल, साइनोबैक्टीरिया, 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 कभी-कभी इसको आर्कियोबैक्टीरिया भी देता है, आर्कियोबैक्टीरिया, ठीक है, साइनोबैक्टीरिया, आर्कियोबैक्टीरिया और माइकोप्लाज्मा, क्या माइकोप्लाज्मा, ये सारे के सारे जो हैं आपके या क्या है, इसमें सबसे प्राचीन और सरल यूकैरियोटिक कोशिका जैसे जीवाणु, नीलहरित शैवाल, साइनोबैक्टीरिया, आर्कियोबैक्टीरिया, ये सारे के सारे आपको दिखाई देते हैं। अब रहा बात कि जो इस जग में होंगे, जैसे जीवाणु में केंद्रक या केंद्रिका तथा कोशिका भित्ति नहीं पाया जाता क्योंकि यह प्रैकैरियोटिक होता है, इसमें बहुत चीज़ों का अभाव होता है, ठीक है। तो ये सारे के सारे आपके मोनेरा जगत के हो गए। मोनेरा के बाद आपका है प्रोटिस्टा जगत। तो प्रोटिस्टा को देख लेते हैं थोड़ा सा कि जो प्रोटिस्टा है, जो प्रोटिस्टा है, प्रोटिस्टा से क्या बने हैं। तो प्रोटिस्टा को देखिए, प्रोटिस्टा की अगर बात कहा जाए तो इस जगत में मुख्यतः जो प्रोटिस्टा जगत होते हैं, इस जगत में जो मुख्यतः जो होते हैं जलीय, जलीय एक कोशिकीय जीव, जलीय मतलब कि जल में पाए जाने वाले जो एक कोशिकीय जीव पाए जाते हैं, ठीक है। तो जो प्रोटिस्टा होता है इस जगत में मुख्यतः जल में पाए जाने वाले जो एक कोशिकीय जीव पाए जाते हैं, जो कि सरल और यूकैरियोटिक होता है। क्या होता है? यूकैरियोटिक, यूकैरियोटिक कोशिका, यूकैरियोटिक प्रैकैरियोटिक कोशिका पढ़ाएंगे। अब सभी टॉपिक बाय टॉपिक डाल देंगे वीडियो, जिससे कि आपको समझ में आ जाएगा। तो टेंशन नहीं लेना है, यह प्रैक्टिस सेट है तो प्रैक्टिस सेट में बताते हैं। जैसे कि एक बार जब टॉपिक आप लोगों को पढ़ा देंगे, ध्यान से सुनिएगा, क्योंकि आपको पता है कि हम लोग जो सेशंस कल, तो कल से वीडियो आना स्टार्ट हो जाएगा। कल मात्रक का वीडियो आया है, उसके बाद हम लोगों का जैसे जैसे बनता जाएगा आपका अनाउंसमेंट भी होता जाएगा और प्रत्येक दिन आपको एक साइंस का टॉपिक्स डाला जाएगा, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो का, कभी फिजिक्स का, केमिस्ट्री का, बायो का, जैसे जैसे बनता चला जाएगा वैसे वैसे आपको वीडियो अपलोड होता चला जाएगा। तो वे आपका जिसमें कि उस चैप्टर से टोटल के टोटल क्वेश्चंस भी रहेंगे और उसका थ्योरी पार्ट भी हम लोग कवर करते चलेंगे। छोटा छोटा टॉपिक उठाकर उसका क्वेश्चंस प्लस उसका थ्योरी, उसका थ्योरी प्लस उसका क्वेश्चंस और कवर होता चला जाएगा। और रात्रि में हम लोग प्रैक्टिस जब करेंगे तो जितना चीज़ उसमें पढ़े रहेंगे रिकॉल करते चले जाएंगे, जिससे कि लंबे समय तक हम लोगों को याद रह सके। तो प्रोटिस्टा जगत कहा जाता है कि यह तो पहले कि यह मुख्यतः सरल जीव है जो कि जलीय जीव है, और यह यूकैरियोटिक, जहां आपको मोनेरा जगत में प्रैक्यूरोटिक दिखाई दे रहा था, वहीं प्रोटिस्टा जगत में यूकैरियोटिक कोशिका है। और जब यूकैरियोटिक कोशिकाएं होंगी तो इसमें कुछ ना कुछ चीज़ें पाई जाती हैं, ठीक है। तो इस जगत के मुख्यतः जलीय जीव एकोशिकीय सरल यूकैरियोटिक सूक्ष्मजीव को सम्मिलित किया गया है। मोनेरा, ठीक है। अब क्या होता है कि मोनेरा जगत और पादप जगत और फंजाई के जंतु भी के बीच का कड़ी। अब कभी कभी पूछता है ना कि आपको बताना है, क्या बताना है, कभी कभी पूछता है, क्या पूछता है कि मोनो मोनेरा पादप, क्योंकि मोनेरा प्रोटिस्टा पादप और कवक, तो मोनेरा पादप, ठीक है, और एक आता है कवक और जंतु। मोनेरा प्रोटिस्टा, जो प्रोटिस्टा छोड़ दिए, मोनेरा प्रोटिस्टा पादप कवक और जंतु, तो मोनेरा और पादप तथा फंजाई और जंतु के बीच के कड़ी का काम भी करता है। मतलब कि जो प्रोटिस्टा होता है वे मोनेरा और मोनेरा और पादप को जोड़ने का कार्य करता है, फंजाई और जंतु का। मतलब कि जो प्रोटिस्टा संघ का जंतु जो होता है वे सभी के बीच का युग का कड़ी माना जाता है। तो पूछता है कि पादप और पूछता है कि पादप और जंतु के बीच के कड़ी को क्या कहते हैं? पादप और जंतु के बीच का जंग जो होता है वह प्रोटिस्टा होता है। तो याद रखिएगा कि प्रोटिस्टा जो है एक दूसरे के जोड़ने का, मोनेरा पादप से, कवक फंजाई से, ऐसे सब यह जोड़ने का कड़ी के काम करता है। इसमें जीव जो होते हैं, जो जो प्रोटिस्टा संघ के जीव जो होते हैं, इसमें जीव प्रचलन के लिए सिलिया और फैलाजिला होता है। जो प्रोटिस्टा संघ के जीव पाए जाते हैं उसमें प्रचलन के लिए सिलिया और फैलाजिला होता है। पोषण के दृष्टि से यह स्वपोषी और परपोषी भी होते हैं, ठीक है, स्वपोषी और परपोषी दोनों प्रकार के पाए जाते हैं। आप कहिएगा कि प्रोटिस्टा संघ के अंतर्गत कौन आते हैं, तो प्रोटिस्टा संघ के अंतर्गत आते हैं अमीबा। क्या आते हैं? अमीबा, ठीक है, अमीबा आया, पैरामीशियम आया इत्यादि जो है आपके अमीबा और जो पैरामीशियम आते हैं ये सारे के सारे आते हैं। और कवक में आपको तो पता ही होता है कि जो कवक होता है यह बहुकोशिकीय यूकैरियोटिक कोशिका होता है, जो कि पौध जो पौधे तो हैं लेकिन इसमें क्लोरोफिल नहीं पाए जाते। पौधे तो होते हैं लेकिन क्लोरोफिल नहीं पाया जाता है। अमीबा पौधा भी होता है और इसमें क्लोरोफिल भी पाया जाता है, इसलिए ये सारे के सारे भोजन बना सकते हैं। अब रहा बात क्वेश्चन आपका क्या था, तो ये तो हो गया थ्योरी पार्ट्स। अब क्वेश्चंस क्या था, तो आपसे पूछा था कि पहले तो एक कोशिकीय जीव होना चाहिए, बहुत बढ़िया, यूकैरियोटिक होना चाहिए, बहुत बढ़िया, तो पहला तो मोनेरा होता है प्रैक्यूरोटिक। इसी प्रकार से आप इसको हटा सकते हैं कि मोनेरा तो प्रैक्यूरोटिक है, यह आंसर नहीं होगा, ठीक है। अब रहा बात कवक और प्रोटिस्टा और प्लांटी, ये सारे के सारे यूकैरियोटिक कोशिका है, ठीक है, लेकिन जो प्लांट जगत में होता है यह बहुकोशिकीय होता है, ये भी नहीं होगा।
कवक एक कोशिकीय जीव भी है और यूकेरियोटिक कोशिका भी है, लेकिन इसमें प्रकाश संश्लेषक नहीं है, मतलब कि यह प्रकाश संश्लेषण करने का क्षमता इसमें नहीं होता, इसलिए भी नहीं होगा। और प्रोटिस्टा जो होगा इसमें एक कोशिकीय जीव भी है और इसमें प्रकाश संश्लेषक भी पाया जाता है और यूकेरियोटिक कोशिका भी होता है, इसलिए इसका राइट आंसर ए हो जाएगा। अगला, हाइड्रा, स्टारफिश, प्लेनेरिया निम्न में से किससे उत्पन्न होते हैं? आपको बताना है कि हाइड्रा, ठीक है, हाइड्रा पर मत चला जाना, स्टारफिश और प्लेनेरिया आपको बताना है कि किस प्रक्रिया के द्वारा उत्पन्न होते हैं, विखंडन के द्वारा, मुकुलन के द्वारा, बीजाणु जनन के द्वारा या पुनर्जनन के द्वारा। आपको बताना है कि किसके द्वारा होता है, तो जल्दी से बताएंगे। आपको पता है कि विखंडन दो प्रकार से होता है, एक होता है द्विविखंडन और एक होता है बहुविखंडन, ठीक है। द्विविखंडन, बहुविखंडन, मुकुलन भी और इत्यादि इत्यादि भी होता है। तो आंसर करिए इसका क्या होगा, चलिए बताइए। तो विखंडन के तहत आप तो पता है विखंडन में द्विविखंडन, बहुविखंडन आता है, तो इसमें क्या आता है, इसमें अमीबा आ जाता है, पैरामीशियम आ जाता है, ये सारे के सारे इसमें आ जाते हैं, पैरामीशियम, यूग्लिना इत्यादि। मुकुलन में आपको पता है कि हाइड्रा जो है, हाइड्रा हाइड्रा जो है मुकुलन विधि से होता है। बीजाणु जनन से स्पाइरोगाइरा होता है, स्पाई स्पाइरोगाइरा। और पुनर्जनन में आपका स्टारफिश भी पुनर्जनन करता है, प्लेनेरिया और हाइड्रा मुकुलन के साथ साथ पुनर्जनन भी करता है। तो हाइड्रा विखंडन भी करता है, मुकुलन भी करता है और पुनर्जनन भी करता है। प्लेनेरिया जो होता है आपका पुनर्जनन और स्टारफिश पुनर्जनन। तो यहाँ पे किस प्रक्रिया के द्वारा उत्पन्न होता है, तो हाइड्रा देख के मुकुलन मत मार देना, क्योंकि हाइड्रा है, स्टारफिश है और प्लेनेरिया है, इन तीनों को देखकर बनाना है। तो इन तीनों को देखकर बनाना है तो याद रखिएगा कि जो होता है वे होता है आपका कौन, तो वे होता है पुनर्जनन। आइए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है तो देखते हैं। निम्नलिखित में से निम्नलिखित में से कौन सा राइजोइड्स के बारे में गलत है? राइजोइड्स, इसकी संरचना और कार्य संवहनीय भूपादप के मूल के समान होती है और रोम है। यह ब्रायोफाइटा के निचली बाह्य त्वचा की कोशिका से बढ़ने वाले उभरे होते हैं, या इसमें पूर्ण विकसित तना, जड़ और पत्तियां होती हैं। या डी ऑप्शन में है आपको बताना था कि यह विभिन्न ऊतकों से बनी बहुकोशिकीय संरचना है। बताना है आपसे कि राइजोइड्स के बारे में क्या है, यानी राइजोइड्स क्या है, आपको बताना है कि राइजोइड्स क्या है। तो फटाफट से आंसर करेगा सभी लोग कि राइजोइड्स क्या है। चलिए जल्दी से करिए आंसर इसका।
चलिए करिए इसका आंसर। भाई बता दें कि जो राइजोइड्स होता है, जो राइजोइड्स के बारे में कौन सा गलत कथन है बताना है। पहले समझ लेते हैं कि ये राइजोइड्स कहाँ पाए जाते हैं। तो जो यह राइजोइड्स होते हैं, जो यह राइजोइड्स होते हैं मेरे भाई, जो राइजोइड्स होते हैं ना, यह राइजोइड्स जो है आपके ब्रायोफाइटा, जो ब्रायोफाइटा संघ के अंतर्गत जो आते हैं, जो कि पादप जगत का सबसे बड़ा संघ होता है, जो ब्रायोफाइटा संघ के जो होंगे, मतलब कि राइजोइड्स जो होते हैं ब्रायोफाइटा के निचली, जो ब्रायोफाइटा संघ के जो पादप पाए जाते हैं, ब्रायोफाइटा का जो निचली बाह्य त्वचा की कोशिका है, राइजोइड्स क्या है, तो ब्रायोफाइटा के निचली क्या, निचली बाह्य त्वचा की कोशिका है, बाह्य त्वचा की क्या है, कोशिका है। तो याद रखिएगा कि राइजोइड्स क्या होता है, तो राइजोइड्स एक ब्रायोफाइटा का जो निचली बाह्य त्वचा है उसकी कोशिका होता है। और आपको पता है कि ब्रायोफाइटा में, ब्रायोफाइटा का या निचली कोशिका का पाया जाता है जो भूमि से, जो कि भूमि से पौधे मूल रोम के द्वारा संरचना का कार्य करता है, यानी कि पौधे में जो मूल रोम का यह संरचना का कार्य करता है कि पौधे का जो मूल रोम होता है, जो छिद्रक का कार्य है, उसके संरचना का कार्य कौन करता है, तो राइजोइड्स करता है। ठीक है, फिर से समझिए कि राइजोइड्स क्या है, तो ब्रायोफाइटा के निचली बाह्य त्वचा का एक परत है जो कि संवहनीय भूमि पौधा में मूल रोम के लिए संरचना का कार्य में समान होता है। जैसे कि मूल रोम की जैसे संरचना होता है उसी आकार का ये भी होता है। आपको गलत कथन चुनना था तो गलत कथन चुनिए। गलत कथन क्या है, तो निम्नलिखित में से कौन सा राइजोइड के बारे में गलत है, तो पहला, तो इसकी संरचना का कार्य संवहनीय भूपादप के मूल रूप के समान होता है। दम बात सत्य है कि जैसे मूल रोम में हम लोग पढ़ते हैं, जो पादप का मूल रूप होता है, जो रोम होता है, जैसे कि पादप के जड़ में जो रोम पाए जाते हैं उसके समान राइजोइड्स पाए जाते हैं। ये ब्रायोफाइटा संघ के निचली बाह्य त्वचा की कोशिका से बढ़ने और उभरने वाला है, ये भी बात सत्य है क्योंकि ये ब्रायोफाइटा का है। और इसमें विकसित ताना जड़ और पत्ती, इसमें विकसित ताना जड़ और पत्ती नहीं होता है, इसमें ताना जड़ पत्तियां कुछ अभावित रूप में होता है, तो पूर्ण विकसित ताना पत्ती जड़ नहीं होता है। पूर्ण विकसित ताना जड़ पत्ती वे तो टेरिडोफाइटा में होता है। ठीक है, पूर्ण विकसित ताना जड़ और यह जो विकसित होता है वे टेरिडोफाइटा में होता है, यह ब्रायोफाइटा का बात है, इसलिए सी ऑप्शन नहीं होगा। यह विभिन्न ऊतकों की बनी एक बहुकोशिकीय संरचना है, यह सही है क्योंकि यह ब्रायोफाइटा का था और इसमें पूर्ण विकसित नहीं होता है। कोशिका विभाजन को बढ़ान बढ़ावा देता है, आपको बताना है कि जो कोशिका का विभाजन को बढ़ावा देता है, एबिसिसिक अम्ल, साइटोकाइनिन्स, ऑक्सिन, यहाँ पे ऑक्सिन है और जिब्रेलिन्स है। थोड़ा सा यहाँ पे ध्यान होके मारिएगा, कोशिका विभाजन में मदद करता है और कोशिका विभाजन को बढ़ा देता है, दोनों में अंतर है। यानी कोशिका विभाजन कौन करता है, ठीक है, और कोशिका विभाजन को बढ़ा देता है, आपको बताना है क्या होगा, एबिसिसिक, साइटोकाइनिन, ऑक्सिन या जिब्रेलिन्स। थोड़ा ध्यान से करिएगा आंसर, अन्यथा आप आंसर को गलत कर सकते हैं। तो ध्यान हटी दुर्घटना घटी मेरे भाई, तो ध्यान से करिएगा क्वेश्चंस क्या होगा, पढ़ाई से रिलेटेड बात होगी और कुछ नहीं करेंगे हम लोग। तो कोशिका विभाजन को बढ़ा देता है, तो कोशिका विभाजन कौन बढ़ा देता है, तो कोशिका विभाजन को साइटोकाइनिन, क्योंकि कोशिका विभाजन में मदद कौन करता है, तो जो कोशिका विभाजन है वे होता है साइटोकाइनिन। कभी कभी पूछता है, कभी कभी क्वेश्चंस ऐसे भी करके आता है, वहाँ पे ऑक्सिन होगा, क्योंकि ऑक्सिन वो पूछता है ना कि कभी कभी कहता है कि दर को बढ़ा के उसको तेजी से बढ़ाने में मदद करता है, तब ऑक्सिन आता है, क्योंकि ऑक्सिन हार्मोन। लेकिन यहाँ पे कोशिका के विभाजन में मदद कौन करता है, तो साइटोकाइनिन करता है। अगला, एक मोटी जेल की तरह घोल बनाने की इसकी क्षमता 125 के कारण, 125 थोड़ा देख लेते हैं कहीं गलत टाइपिंग तो नहीं की। चलिए अब बताइए, एक मोटी, यहाँ पे कुछ नहीं था, एक मोटी जेल के तरह घोल बनाने की इसकी क्षमता के कारण इसका उपयोग जेली, मोम और मुराबे बनाने में, बनाने के लिए वाणिज्यिक रूप से किया जाता है। किसका, पेप्टाइड का, पेप्टोन का, पैक्टिन का या लैक्टोज का। आपको बताना है कि यह जो है मोटी जेल की तरह घोल बनाने के लिए क्षमता के कारण इसका उपयोग जो है जेली, जेम या मुरब्बे बनाने में किया जाता है। पेप्टॉइड्स, ठीक है, पेप्टाइड्स, पैक्टिन, पेप्टॉन, पैक्टिन या लैक्टोज, बताइए। तो आप सबों को पता है कि लैक्टोज एक शुगर है जो कि दूध में पाया जाता है। लैक्टोज एक शुगर है जो कि दूध में पाया जाता है। पैक्टिन, पेप्टॉन और पेप्टाइड, बताइए क्या होता है। तो आपको पता है कि जो प्रोटीन होता है, प्रोटीन को जो प्रोटीन होता है, प्रोटीन को जो क्या, जो रेनिन जो होता है, रेनिन तो यह आमाशय में पाया जाता है, तो आता है ना, एक आता है रेनिन, आमाशय में पाया जाने वाला कौन था, अमीनो एसिड पाया जाता है। तो ट्रिप्सिन अग्नाशय में, जबकि पेप्सिन क्या होता है, जो पेप्सिन अग्नाशय में पाया जाता है वह तो प्रोटीन को क्या करता है, तो प्रोटीन को पेप्टॉन, ठीक ना, प्रोटॉन जो क्या होता है कि जो पेप्सिन होता है प्रोटीन को पेप्टॉन और पॉलीपेप्टाइड में तोड़ता है। तो ये तो पेप्टिन और पॉलीपेप्टाइड टूटता है या तो ग्लूकोज के रूप में है, तो पेप्टॉन और पॉलीपेप्टाइड कहाँ से होगा, पेप्टॉन और पेप्टाइड्स ये सारे के सारे नहीं होंगे। ऑप्शंस को छांटने का एलिमिनेट करते हैं तो आप ऐसे इसको छांट सकते थे।
क्योंकि अगर आपको चार ऑप्शंस को पता होता कि किसका क्या होता है तो आप कुछ अंदाज से भी लगा के बना सकते थे, क्योंकि यह तो लैक्टोज है। लैक्टोज हम देखते हैं कि जो दूध के शर्करा में पाया जाता है तो इसमें मोटी जेल की तरह कोई चीज़ दिखाई देता है, नहीं दिखाई देता है, तो लैक्टोज को एलिमिनेट कर देते हैं। पेप्टॉइड्स या पेप्टॉन, तो आपको पता है कि प्रोटीन को तोड़ने पर पेप्टॉन और पॉलीपेप्टाइड्स होता है, और प्रोटीन और पेप्टॉन जो पॉलीपेप्टाइड टूटता है तो क्या है, प्रोटॉन और इसको बनाने अचार मुरब्बा बनाने में करता है, यही भी नहीं होता तो होगा क्या, पैक्टिन। अब समझ लेते हैं कि जो पैक्टिन है इसका उपयोग हम जेली, जैम, मुरब्बा बनाने और वाणिज्य के रूप में करते हैं। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, पैक्टिन हो जाएगा। कभी याद नहीं रहे तो याद रखिएगा कि कैसे हम आपको बताए थे। तो पेप्टाइड्स और पेप्टॉन या पेप्सिन क्या करता है, प्रोटीन को तोड़ता है, ये नहीं होंगे। लैक्टोज शुगर है, ये भी नहीं होगा। और क्या होगा, पैक्टिन, क्योंकि यह दूध शुगर है। अगला, मांसपेशी के क्रिया से उत्पन्न बल को क्या कहते हैं? जो मांसपेशियों के क्रिया के द्वारा जो उत्पन्न बल होता है उसको रासायनिक बल, पेशीय बल, शारीरिक बल, यांत्रिक बल। क्योंकि आपका मांसपेशीय है, क्योंकि मांसपेशियों के द्वारा जो उत्पन्न बल होता है उसको क्या कहते हैं, यांत्रिक, शारीरिक बल, मांसपेशीय बल क्या कहते हैं। तो फटाफट से मेरे भाई सब आंसर करेगा इसका क्या होगा। और भाई वीडियो अगर अच्छा लगे जाते जाते तो लाइक और शेयर तो करेगा नहीं, क्योंकि हम तो कहते कहते तुम लोग थक चुके हैं। तो बस आप लोगों का कृपा है कि आप लोग बच्चों को मत लेकर आइए, क्योंकि बच्चों लेकर आइएगा तो आपका एक छीट छीन सकता है, इसलिए आप लोग लाते नहीं हैं। आप लोग स्वार्थी हैं, स्वार्थी नहीं बनना चाहिए। तो आइए, मांसपेशियों के क्रियाओं में उत्पन्न बल को क्या कहते हैं, तो उसको पेशीय बल कहते हैं, क्योंकि आपके पेशीय में प्रत्यस्तता के कारण आप क्या पेशीय बल लगा के आप उस कार्य को कर रहे हैं, तो पेशीय बल। ये रहा आज का आपका साइंस का क्वेश्चंस, जो कि हम लोगों ने एक घंटा में यानी छप्पन मिनट में इसको क्वेश्चंस को कर चुके हैं। तो साइंस के बाद अब हम लोग करंट करेंगे, तो सभी लोग एक बार स्कोर शेयर करेंगे और उसके बाद current affairs की ओर हम लोग अग्रसर होते हैं। आगे देखते हैं कौन कौन से क्वेश्चंस होते हैं। तो आज नो बात, सीधा क्वेश्चंस पे आएंगे और क्वेश्चंस को डिस्कस करते चलेंगे। हम लोगों को पढ़ना है, सिर्फ पढ़ना है, सिर्फ पढ़ना है। तो पढ़ते रहिए और बढ़ते रहिए और बच्चों को लेकर मत आइए, क्योंकि लेकर आइएगा तो आपकी घाटा होगी, क्योंकि आप तो कुछ कहना मानना है नहीं। कहेंगे कि बच्चों को लेकर आइए, शुरू से लास्ट तक बन के आइए, तो जो कहेंगे उसका जस्ट अपोजिट होता है। बच्चों को कहेंगे लेकर नहीं आना है तो मत लेकर आइए। चलिए आते हैं आज का पहले क्वेश्चंस की ओर। आज का पहला क्वेश्चंस करंट का क्या है, ये रहा आज का पहला क्वेश्चन। निम्नलिखित में से किस केंद्रीय मंत्री द्वारा सार्थक योजना की शुरुआत किया गया है? आपको बताना है कि कौन से केंद्रीय मंत्री हैं जिनके द्वारा सार्थक योजना की शुरुआत किया गया है।
तो फटाफट से फटाफट से आंसर करिएगा कि कौन सा है जिनके द्वारा सार्थक योजना की शुरुआत किया गया है। चलिए जल्दी जल्दी से बताइए कि किस मंत्री के द्वारा सार्थक योजना की शुरुआत किया गया है, जल्दी से बताएंगे। तो वे हैं आपके रमेश निशंक पोखरियाल के द्वारा सार्थक योजना चलाए गए हैं। तो जो सार्थक योजना है यह किसके द्वारा चलाया गया है? तो रमेश पोखरियाल निशंक को के द्वारा चलाया गया है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। हाल ही में गुजरात के किस व्यक्ति ने सत्याग्रह अगेंस्ट पॉल्यूशन आंदोलन की शुरुआत किया है? सुमोना चक्रवर्ती, विश्वभूषण पांडे, हरिश्चंद्र प्रसाद या विरल देसाई? कौन? विरल देसाई। बताइए कि गुजरात के किस राज्य, गुजरात में एक सत्याग्रह चलाया जा रहा है किसके द्वारा? चलिए करिए इसका, गुजरात से है तो गुजरात क्या जब आया है, गुजरात में एक व्यक्ति है जिन्होंने सत्याग्रह अगेंस्ट पॉल्यूशन आंदोलन की शुरुआत किया है। गुजरात की जब राज्य की चर्चा आ गया है तो गुजरात के मुख्यमंत्री कौन है? विजय रूपाणी है। विजय रूपाणी है। कौन है? गुजरात के विजय रूपाणी। और यहाँ के राज्यपाल कौन है आपको बताइएगा? गुजरात के राज्यपाल कौन है? विजय रूपाणी के बाद यहाँ के राज्यपाल आचार्य देवव्रत है, आचार्य देवव्रत। अब रहा बात कि गुजरात राज्य में कौन कौन से राष्ट्रीय उद्यान है, तो आपको पता है वंसादा, क्या वंसादा, ब्लैक बग, ब्लैक बग, क्या वंसादा, ब्लैक बग, गिर और मैरीन, क्या गिर राष्ट्रीय उद्यान और जो मैरीन राष्ट्रीय उद्यान है यह कहाँ है? आपके गुजरात में है। तो गुजरात के विजय रूपाणी, आचार्य देवव्रत, बंसदा, ब्लैक बक, गिर राष्ट्रीय उद्यान और मैरीन, ये सारे के सारे आपके गुजरात राज्य से जुड़े हुए हैं। चलिए, तो आपसे इसका पूछा था कि सत्याग्रह अगेंस्ट पॉल्यूशन, तो यह है विरल देसाई। कौन है? तो विरल देसाई है। अगला, नेल्सन मंडेला विश्व मानवतावादी पुरस्कार 2021 से किसे सम्मानित किया गया है? रुमना सिंह सहगल को, सीएन राव को, जसपाल सिंह और सुमोना चक्रवर्ती को। तब तक से आप लोग को बताना है कि साहित्य में जो पुरस्कार है, साहित्य में आपको बताना है ज्ञानपीठ पुरस्कार किसको मिला है, पचपनवा ज्ञानपीठ पुरस्कार, चौवनवा ज्ञानपीठ पुरस्कार, फिर बताना है आपको व्यास सम्मान, क्या व्यास सम्मान, तीसवां व्यास सम्मान, उनतीसवां और अट्ठाईसवां। उसके बाद आपको सरस्वती सम्मान, सरस्वती सम्मान बताना है कि सरस्वती सम्मान किसको मिला है, बीसवां और तीसवां और उनतीसवां। बीसवां बीस में मिला है और यह उन्नीस में मिला है और यह क्या अठारह में। इनको मिला है 19 में, इनको मिला है 18 में, तो बताइए किनको मिला है। तो ज्ञानपीठ की अगर पुरस्कार की अगर बात कहा जाए, ज्ञानपीठ पुरस्कार पचपनवा ज्ञानपीठ किसको मिला है? तो अकित्यम अच्युतन को मिला है। किसको मिला है? तो अकित्यन अच्युतम को मिला है। उनकी पुस्तक किसके लिए बताइए, अकित्यम अच्युतन किस भाषा के लिए हैं? तो उनको मलयालम के लिए मिला था। चौवनवा ज्ञानपीठ पुरस्कार अमिताभ घोष को मिला था, जो कि अंग्रेजी भाषा के थे। व्यास सम्मान, तीसवां व्यास सम्मान जो कि 2020 में मिला है, किसको मिला है? तो यह शरद पागेर को मिला है पाटलिपुत्र के सामग्री के लिए। जो उन्नीस में उनतीसवां मिला है वे मिला था किसको व्यास सम्मान? तो यह नासिरा शर्मा को कागज के नाव के लिए। जबकि यह जो अट्ठाईसवां दो हज़ार अठारह मिला था यह लीलाधर जागुड़ी को मिला था, जितने लोग उतने प्रेम के लिए। और सरस्वती सम्मान अगर पूछे कि तीसवां सरस्वती सम्मान जो 2020 में मिला है यह किसको मिला है? तो यह मिला है शरण कुमार लिम्बाले को मिला है। तो ये भी याद रखिएगा, शरण कुमार लिम्बाले के लिए मिला है। अब आते हैं नेल्सन मंडेला पुरस्कार जो विश्व मानवतावादी पुरस्कार है, यह किसको मिला है? तो यह मिला है रुमना सिंह सहगल को। किसको मिला है? रुमना सिंह सहगल को मिला है। प्रत्येक वर्ष मलेरिया दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? 24 अप्रैल को, 26 अप्रैल को, 25 अप्रैल को या 29 अप्रैल को? आपको बताना है कि कब मनाया जाता है। तो पंचायती राज दिवस, पंचायती राज जो पंचायती राज दिवस है 24 अप्रैल को, ठीक है। 25 अप्रैल को जो मनाया जाता है वे मलेरिया दिवस मनाया जाता है। क्या होता है? मलेरिया दिवस मनाया जाता है, तो ये भी याद रखिएगा। हाल ही में खगोलविद द्वारा ब्रह्मांड में खोजे गए सबसे छोटे ब्लैक होल का क्या नाम रखा है? हाल ही में खगोलविदों के द्वारा एक ब्रह्मांड में खोजा गया है छोटा सा ब्लैक होल, उसका नाम क्या है? इंजेन्यूटी, यूने, यूनिकॉर्न, मिनिकॉर्न, लूना। आपको बताना है कि हाल ही में जो खगोलविद ब्रह्मांड में खोजे गए सबसे छोटे ब्लैक होल का क्या नाम रखा है? इंजेन्यूटी, यूनिकॉर्न, मिनिकॉर्न या लूना। तो जल्दी से बताएंगे इसका क्या नाम रखा गया है। सबसे छोटा ब्लैक होल, उसका जो नाम रखा गया है वे क्या है, जल्दी से बताइए। यहाँ पे मिनिकॉर्न, मिनिकॉर्न यूनिकॉर्न होना चाहिए सही नाम इसका, यूनिकॉर्न उसका नाम है, यूनिकॉर्न। तो पूछेगा हाल ही में खगोलविद ने ब्रह्मांड में खोजे गए सबसे छोटे ब्लैक होल का क्या नाम है? तो यूनिकॉर्न नाम है। हाल ही में भारत, भारत के टीका उत्सव 2021 का आयोजन कब तक चलेगा? जो टीका उत्सव है इसका आयोजन कब से कब तक चला? 7 अप्रैल से 14 अप्रैल तक, 15 से 25 अप्रैल या 11 से 14 अप्रैल या 25 से 30 अप्रैल के बीच, बताइए।
कब तक चला? तो यह चला था भारत में टीका उत्सव 2021 का आयोजन 11 अप्रैल से लेके 14 अप्रैल के बीच चला था। कब चला था? 11 अप्रैल से लेके 14 अप्रैल के बीच चला था। तो ये बात भी ध्यान में रखिएगा। अब आते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। हाल ही में किस राज्य में प्रधानमंत्री मोदी द्वारा देश का पचहत्तर सौवां जन औषधि केंद्र का उद्घाटन, यानी कि जो पचहत्तर सौवां जन औषधि का उद्घाटन किया गया गुजरात में, असम में, छत्तीसगढ़ में या मेघालय में? बताइए हाल ही में किस राज्य में प्रधानमंत्री मोदी जी के द्वारा यानी कि पचहत्तर सौवां जन औषधि केंद्र का उद्घाटन किए हैं? गुजरात में, असम में, मेघालय में या छत्तीसगढ़ में? तब तक से आपका आंसर करिए, तब तक से राज्य आ गया है तो इसके मुख्यमंत्री, राज्यपाल और इससे जुड़े राष्ट्रीय उद्यान। तो गुजरात से तो अभी बताया है कौन है, गुजरात से विजय रूपाणी और आचार्य देवव्रत हैं। और यहाँ के क्या बताए थे तो बंसदा, क्या वंसदा, मन्नार, गिर, वंसदा, मन्नार और गिर, बंसदा, मन्नार और गिर, ये सारे के सारे हैं। और एक होता है बंसदा, मन्नार और गिर, एक और क्या छूट रहा है, ब्लैक बग, क्या ब्लैक बग वहाँ की है। ये सारे के सारे। असम के अगर कहे कि मुख्यमंत्री और राज्यपाल, तो असम के हेमंत विश्व शर्मा। कौन? असम के हेमंत विश्व शर्मा और जगदीश मुखी वहाँ के राज्यपाल हैं। असम में कौन कौन है? तो असम में पता है कि असम में कौन कौन से है, तो काजीरंगा, काजीरंगा, नामेरी, क्या है नामेरी, नामेर आता है कैसे, तो ऐसे याद रखिएगा। फिर से लिखते हैं ताकि क्रम आपको याद रहे, डिब्रू सैखोवा, नामेरी, काजीरंगा, ऐसे करके लिख देते हैं जिसे कि याद रहेगा। फिर से सुनिए, डिब्रूगढ़, एक सेकेंड एक सेकेंड, असम का बता दिए तो यहाँ पे है डिब्रूगढ़, डिब्रूगढ़, सुखोवा, काजीरंगा, नामेरी, डिब्रू सुखोवा, ठीक है, डिब्रूगढ़, सुखोवा, काजीरंगा, नामेरी, मानस, राजीव गांधी और ओरंग। मानस, नामेरी और, और राजीव गांधी, ओरंग, ये सारे के सारे असमगढ़ में है। छत्तीसगढ़ में तो बताए थे कांगेर घाटी, कांगेर घाटी, गुरु घासीदास, ठीक है, कांगेर घाटी, गुरु घासीदास और एक और कांगेर घाटी, गुरु घासीदास, एक और है, बताइए कोई बताएगा छत्तीसगढ़ का? और एक और छूट रहा है, तो इंद्रावती। कौन? इंद्रावती। मेघालय में अगर कहे तो मेघालय में कौन कौन है? तो बल्फाक्रम और नोकरेक, याद रखिएगा सिर्फ। तो बल्फाक्रम और नोकरेक है। तो बल्फाक्रम और नोकरेक जो है मेघालय में है और पचहत्तर सौवां जन औषधि केंद्र मेघालय में है। छत्तीसगढ़ के भूपेश बघेल हैं और अनसुईया उइके यहाँ, उड़ीसा के नवीन पटनायक और गणेशी लाल हैं। और मेघालय के कहेगा तो मेघालय के कौन है? तो मेघालय के मेघालय के आपसे पूछे कि मेघालय के सत्यपाल मलिक अभी भी वहाँ के बने हुए हैं और कोनराड संगमा। तो सत्यपाल मलिक और कोनराड संगमा कहाँ के राज्यपाल हैं और कहाँ के मुख्यमंत्री हैं? तो मेघालय के। और बल्फाक्रम और नोकरेक मेघालय में। यहाँ पे गारो खासी जयंतिया नामक पहाड़ी भी यहीं पर पाई जाती है। इन सब बातों को भी ध्यान में रखिएगा। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं मेरे भाई। अगला क्वेश्चन बताना है कि हाल ही में किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश के द्वारा रेडियो कार्यक्रम रेडियो कार्यक्रम आवाम की बात की शुरुआत किया गया है? दिल्ली। मतलब किस राज्य या केंद्र शासित के द्वारा रेडियो कार्यक्रम आवाम की बात की शुरुआत किया गया? नई दिल्ली, जम्मू कश्मीर, उत्तर प्रदेश, झारखंड। तब तक से आप इसको करिए, तब तक से यहाँ के राज्यपाल मुख्यमंत्री। तो नई दिल्ली के क्या है? अरविंद केजरीवाल हैं और यहाँ के कौन है? अनिल बैजल है। क्योंकि दो ही ऐसा है जिसमें कि आपको दिल्ली और पुदुचेरी दो ही केंद्र शासित प्रदेश है, डी और पी, मतलब कि दिल्ली और पुदुचेरी। दिल्ली में अरविंद केजरीवाल और अनिल बैजल, पुदुचेरी में कहता है तो एन रंगास्वामी, एन रंगास्वामी और तमिलाई सुंदर राजन। तो पुदुचेरी के क्या एन रंगास्वामी और तमिल सुंदर राजन वहाँ के हैं। जम्मू कश्मीर के अरविंद केजरीवाल और अनिल बैजल हैं। जम्मू कश्मीर केंद्र शासित है, सिर्फ यहाँ के राज्यपाल, यहाँ मुख्यमंत्री नहीं होते, उपराज्यपाल होते हैं। तो जम्मू कश्मीर के तो हो जाएंगे कौन? जम्मू कश्मीर के मनोज सिन्हा, जम्मू कश्मीर के मनोज सिन्हा ना, ठीक है, मनोज सिन्हा। और लद्दाख के कहता है तो लद्दाख के राधा कृष्ण माथुर। और उत्तर प्रदेश के योगी आदित्यनाथ और वहाँ के राज्यपाल कौन है? तो सबको पता आनंदीबेन पटेल हैं। झारखंड के, झारखंड के तो हेमंत सोरेन और बेबी रानी मौर्य, अरे सॉरी झारखंड के कौन है? तो बेबी रानी मौर्य ही है ना, ठीक है, क्या करिए एक बार कमेंट में। नहीं, झारखंड के <clears throat> हेमंत सोरेन तो हैं लेकिन यहाँ के रमेश बैस हैं। उत्तराखंडी के बेबी रानी मौर्य हैं, बेबी रानी मौर्य उत्तराखंड की हैं। ये तो हुए राज्यपाल और उनके मुख्यमंत्री। और यहाँ से जुड़े हुए राष्ट्रीय उद्यान को दो चार दिन और किया जाएगा, फिर उसके बाद कुछ नया टॉपिक लेके आया जाएगा। तो नई दिल्ली में कोई नहीं है, जम्मू कश्मीर आपको पता है, काजीरंगा है, सॉरी काजीरंगा बोल रहे हैं, दाचीग्राम है, काजीरंगा तो असम में है, दाचीग्राम है, हिमिस है, क्या है? हिमिस है, दाचीग्राम हिमिस है, और उसके बाद क्या है? दाचीग्राम, हिमिस, किश्तवाड़ और सलीम अली। क्या? किश्तवाड़ और सलीम अली, सलीम अली, ये सारे के सारे आपके जम्मू कश्मीर में है। उत्तर प्रदेश में दुधवा है और झारखंड में बेतला, ठीक है। उत्तर प्रदेश में दुधवा, झारखंड में बेतला और बिहार में वाल्मीकि, ये भी याद रखिएगा। अब रहा बात कि किस राज्य सरकार ने केंद्र शासित प्रदेश द्वारा रेडियो कार्यक्रम आवाम की बात शुरू किए हैं, तो यह जो राज्य सरकार है आपका कौन सा राज्य सरकार है? तो जम्मू कश्मीर सरकार है। जो जम्मू कश्मीर में, जम्मू कश्मीर में आवाम की बात की शुरुआत किया गया है, इस बातों को भी आप ध्यान में रखिएगा। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। हाल ही में किस राज्य के आदिवासी समुदायों द्वारा शिमोगा उत्सव, आपको बताना है कि शिमोगा उत्सव का आयोजन किया गया है, उड़ीसा, गोवा, छत्तीसगढ़, छत्तीसगढ़ या मिजोरम। आपको बताना है कि क्या होगा, आंसर करिए। उड़ीसा के तो पता है आपके कौन है, नवीन पटनायक, गणेशी लाल। गोवा के, गोवा के प्रमोद सावंत, गोवा के प्रमोद सावंत और वहाँ के जो हैं श्री एस धरन पिल्लई, गोवा के प्रमोद सावंत, प्रमोद सावंत वहाँ के मुख्यमंत्री हैं और श्रीधरन, श्रीधरन पिल्लई यहाँ के राज्यपाल हैं। एक फिक्स रहेगा। छत्तीसगढ़ का तो बता दिए नवीन, छत्तीसगढ़ के कौन, भूपेश सिंह बघेल हैं और अनुसुईया उइके हैं। मिजोरम के जोरथंगमा, मिजोरम के जोरथंगमा और मिजोरम के कौन है, जोरथंगमा है। और यहाँ के जो राज्यपाल हैं हरि बाबू कंभापति, हरि बाबू कौन, हरि बाबू कंभापति हैं। तो याद रखिएगा मिजोरम के जोरथंगमा, हरि बाबू कंभापति कहाँ के हैं, मिजोरम के हैं। अब रहा बात उड़ीसा से जुड़े राष्ट्रीय उद्यान कौन कौन से हैं। उड़ीसा में जो जुड़े राष्ट्रीय उद्यान हैं उड़ीसा के कौन कौन से हैं, तो भितरकनिका और सिमलीपाल। कौन, भितरकनिका, भितरकनिका और सिमलीपाल हुआ। गोवा में कौन कौन से हैं, तो गोवा को बताए थे कि महावीर है, जिसे हम मोलेमा के नाम से भी जानते हैं, महावीर है जिसे मोलेम भी कहा जाता है। छत्तीसगढ़ में तो अभी बताएं, उड़ीसा को बता दिए भितरकनिका और कौन, सिमलीपाल। छत्तीसगढ़ में कौन हुआ, छत्तीसगढ़ का बताए ना, इंद्रावती, कांगेर घाटी, गुरु घासीदास। मिजोरम का मात याद रखिएगा, मिजोरम के कुछ याद है जैसे कि मुरलुन और फांगाफाई। जो मिजोरम है, मिजोरम के मुरलुन, कौन है? मुरलन और फंगाफाई, फंगाफाई, ये सारे के सारे जो हैं आपके दिखाई देते हैं। यह कहाँ है? तो मुरलुन फंगाफाई यह आपके मिजोरम में है। इस बातों को भी आप ध्यान में रखिएगा। और अच्छा, इसका आंसर नहीं ले लिए कि सिमोगा उत्सव कहाँ मनाया जा रहा है। तो जो सिमोगा उत्सव है यह आपके गोवा में मनाया जा रहा है, याद रखिएगा। तो सिमोगा महोत्सव कहाँ? गोवा में मनाया जा रहा है। तो ये सारे के सारे आपको याद रखना है। केला महोत्सव, केला, चावल, गुड़, ये सारे के सारे उत्तर प्रदेश में मनाए जा रहे हैं, तो आप तो याद है। योग महोत्सव, इतने सारे के सारे आपके महोत्सव भी याद है, एक बार बताए भी हैं, आपको याद भी करा देंगे। हाल ही में आईबीएसए की महिला फोरम के बैठक के वर्चुअल में आयोजित की गई की अध्यक्षता किसके द्वारा किया गया? हाल ही मतलब कि आईबीएस के एक महिला फोरम के बैठक हुआ था, इसका आयोजन किस देश की अध्यक्षता? भारत, दक्षिण अफ्रीका या ब्राजील? बताइए कि किस देश ने अध्यक्षता किया था, बताइए जल्दी से। तो कहेगा कि आईबीएस के महिला फोरम के बैठक में जो वर्चुअल बैठक हुआ इसकी अध्यक्षता भारत के द्वारा किया गया था। अगला, हाल ही में केंद्रीय मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने सारस आजीविका मेला 2021 का उद्घाटन कहाँ किया? आपको बताना है कि केंद्रीय मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर के द्वारा सारस आजीविका मेला का 2021 का आयोजन कहाँ किया? लखनऊ में, ग्रेटर नोएडा में, नासिक में या बड़ौदा में? बताइए। तो आपको पता है लखनऊ में गुड़ महोत्सव, क्या गुड़ महोत्सव, ठीक है। तो लखनऊ में कौन सा महोत्सव मनाएगा? गुड़ महोत्सव। ग्रेटर नोएडा, नासिक या बड़ौदा? तो आपको यहाँ पूछ रहा है कि सर आजीविका मेला, जो सर आजीविका मेला का उद्घाटन किया कहाँ? तो जो सर आजीविका मेला का उद्घाटन कहाँ किया, तो बताइए जल्दी से। तो जो केंद्रीय मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर हैं, यह सारस सरस आजीविका जो मिशन है यह ग्रेटर नोएडा में इस मेला का आयोजन किया गया था। अगला, 14 फरवरी को किस बंदरगाह को अंतर्राष्ट्रीय क्रूज टर्मिनल सागरिका का उद्घाटन किया गया? कोची बंदरगाह, मुंबई, मार्मोगांव या चेन्नई? तो आपको पता है कोची तो कोचिन में ही है, मुंबई बंदरगाह मुंबई में है, मार्मोगांव गोवा में, चेन्नई चेन्नई में, तो इसमें कोई है नहीं। लेकिन आपको बताना है कि कौन सा अंतर्राष्ट्रीय क्रूज को जो टर्मिनल है उसको सागरिका का उद्घाटन किया। अंतर्राष्ट्रीय क्रूज टर्मिनल सागरिका का उद्घाटन किया गया कोची बंदरगाह में, मुंबई बंदरगाह में, मर्मोगांव में या चेन्नई बंदरगाह में? बताइए कहाँ। तो फटाफट से इसका आंसर करेंगे कहाँ। तो जो अंतर्राष्ट्रीय क्रूज टर्मिनल सागरिका है वह कोची बंदरगाह में, कहाँ? कोची बंदरगाह में किया गया। अगला, हाल ही में भारत के किस राज्य मतलब किस शहर में देश का पहला एक्यूट क्लिनिक खोला गया, यानी कि एप्यूटी क्लिनिक खोला गया? आपको बताना है कि एम्प्यूटी क्लिनिक कहाँ खोला गया? भोपाल में, इलाहाबाद में, लखनऊ में या चंडीगढ़ में? बताइए। हाल ही में भारत के किस शहर में देश का पहला एम्प्यूटी क्लिनिक खोला गया है? भोपाल में, इलाहाबाद में, लखनऊ में या चंडीगढ़ में?
जल्दी से बताइए, जल्दी से। एप्यूटी क्लिनिक यह है आपके चंडीगढ़ में। कहाँ? चंडीगढ़ में। अगला, हाल ही में फीफा अवार्ड 2021 से किस बॉलीवुड अभिनेता को सम्मानित किया गया है? अब आता है फीफा अवार्ड। फीफा अवार्ड 2021 से किस बॉलीवुड अभिनेता को सम्मानित किया गया है? अक्षय कुमार को, नवाजुद्दीन सिद्दीकी को, अमिताभ बच्चन को या शाहरुख खान को 2021 में। F I A F, FIFA नहीं है, एफ आई ए एफ या फाइनेंशियल ऐसे करके कुछ बैंकिंग से संबंधित है, वह फिल्म फेयर वाला नहीं है और फीफा फुटबॉल वाला नहीं है, तो एफ आई एफ ही है। इसे फिल्म, फिल्म इंटरनेशनल एक्शन किस फिल्म से है, यह फिल्म से संबंधित है। और यह किसको दिया गया था? अक्षय कुमार को, नवाजुद्दीन सिद्दीकी को। किसको सम्मानित किया गया है? F I A F A, ये आपको अमिताभ बच्चन को सम्मानित किया गया है। अक्षय कुमार को अभी हाल ही में लक्ष्मी के लिए, क्या लक्ष्मी यानी बेस्ट हीरो का अवार्ड जो है लक्ष्मी के लिए दिया गया है, ठीक है। और यह किसमें दिया गया है बताएंगे, तो करिए आंसर किसमें दिया गया है तब देखते हैं। चलिए आगे, भारतीय संगीत, किस भारतीय संगीतकार को अल्बर्ट वाइंग आइकॉन अवार्ड से सम्मानित किया गया है? आपको बताना है कौन से भारतीय संगीतकार हैं जिसे अल्बर्ट वाइंग आइकॉन से सम्मानित किया गया है। ए आर रहमान है, कुमार सानू है, सोनू निगम है या उदित नारायण है। आपको बताना है कौन किसको अल्बर्ट बाइंग आइकॉन से सम्मानित किया गया है। तो फटाफट से बताएंगे कि किनको दिया गया है। अल्बर्ट वाइंग आइकॉन अवार्ड से किसे सम्मानित किया गया है? तो जो अल्बर्ट वाइंग अवार्ड से किसे सम्मानित किया गया है, तो यह सम्मानित किया गया आपको ए आर रहमान के द्वारा किया गया है, ठीक है, ए आर रहमान के द्वारा किया गया है। तो एक और बात बता दें कि आप लोग सुबह वाला जो वीडियो डाला जाएगा यूनिट एंड यूनिट का, यानी जो मात्रक है उसको ज़रूर देखिएगा और उसके बारे में फीडबैक ज़रूर करिएगा। वह प्रीमियर क्लास नहीं होगा, वह अपलोडेड क्लास होगा, तो आप, आपको जब समय लगे उसको देख सकते हैं। आप सुबह, आप जब वीडियो अपलोड हो जाएगा सुबह में, आपको जब समय लगे पेन कॉपी लेकर बैठ जाइएगा, जो उसमें नोट करने लायक होगा नोट कर लीजिएगा और उसको बनाइएगा। मेरे भाई जो मात्रक और यूनिट से जितने भी क्वेश्चंस बने हैं railway में 2016 से लेकर 2020 तक, क्या 2016 से लेकर 2020 तक जितने भी मात्रक से क्वेश्चंस बने हैं उसका तो एमसीक्यू सेशन प्लस उससे जुड़ी जो थोड़ा बहुत जो थ्योरी है उसको बताया गया है। तो आप लोग दोनों के दोनों देखिएगा, शुरू से अंत तक बिना स्किप करके देखिएगा ताकि आपको फ़ायदा हो। जब अगला बार देखिएगा तो जो आपको देखना होगा वही देखिएगा, क्योंकि उसमें टाइमलाइन भी लगा देंगे कि इतना से इतना मिनट के बीच क्या है, इस बातों को बताया गया है। बस वहाँ पर आप क्लिक करिएगा, उतने भागों पर आप पहुंच जाइएगा। तो इस बातों को भी आप ध्यान में रखिएगा। तो चलिए अगले क्वेश्चंस की ओर बढ़ते हैं। तो उसमें जुड़ना न बोलिएगा, और जो इस चैनल पर पहली बार जुड़े हैं मेरे भाई, उसको लाइक तो करबे करिए, आप लोग तो जुड़ते जुड़ते ही लाइक करिए और इस वीडियो को भी शेयर करिए, ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में आप इस वीडियो को शेयर करें। और जब भी देखिए शुरू से लास्ट तक देखिए, क्योंकि हम आपको आज अब आज से ना आपका दो घंटा समय नहीं लेंगे, जल्दी जल्दी बताते चलेंगे और समझाते चलेंगे और भागते चलेंगे। तो चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। जनवरी 2021 के किस राज्य में भारत का सबसे लंबा सड़क आर्च ब्रिज, मतलब कि भारत का सबसे बड़ा लंबा सड़क आर्च ब्रिज का उद्घाटन किया गया? मिजोरम में, मेघालय में, जम्मू कश्मीर में या असम में? बताइए कि कहाँ सबसे बड़ा आर्चरी ब्रिज कहाँ किया गया है। तो जल्दी से बताइए कि जनवरी 2021 में सबसे लंबा सड़क आर्च ब्रिज का उद्घाटन किया गया कहाँ? मिजोरम में, मेघालय में, जम्मू कश्मीर में या असम में? तो जल्दी से करिए, जल्दी से करिए सभी लोग। ये हो जाएगा मेघालय में। कहाँ? मेघालय में। मेघालय में क्या बताए हैं तो बाल्फाक्रम और नोकरेक, बाल्फाक्रम और नोकरेक यहाँ राष्ट्रीय उद्यान है। मेघालय के कोनराड संगमा हो गए, कौन हो गए? कोनराड संगमा हो गए, लेकिन और सत्यपाल मलिक, कोनराड संगमा और सत्यपाल मलिक, नोकरेक और बाल्फाक्रम यहाँ कहाँ के हैं? मेघालय के हैं। जम्मू कश्मीर के तो बता दिए मनोज सिन्हा है। जम्मू कश्मीर में कौन बताएं? हिमिस, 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 दाचीग्राम, किश्तवाड़ और सलीम अली, जो कि सिटी फॉरेस्ट के नाम से भी जाना जाता है जम्मू कश्मीर में। असम में तो बता दिए डिब्रू सुखोवा, असम नामेरी, काजीरंगा, मानस, असम नामेरी, डिब्रू सुखोवा, ये सारे के सारे असम में है। मिजोरम के तो बताइए किए हैं, तो मिजोरम के मात्र आपको दो याद रखना है, तो मुरलुन और फंगफाई। क्या? मुरलुन और फंगफाई। सैन्य ताकत के आधार पर जारी global fire power power index में, मतलब कि एक सैन्य ताकत के आधार पर, जो सैन्य है उसके आधार पर global fire power index Bharat में कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है, आपको बताना है कि भारत का कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है। तीसरा, पांचवा, चौथा या छठवां, आपको बताना है कि कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है। तो जल्दी से बताइए मेरे भाई, जल्दी से करिए। सैन्य ताकत के आधार पर जारी ग्लोबल फायर पार्क इंडेक्स में भारत का कौन सा स्थान है? तीसरा, पांचवा, चौथा या कितना?
तो सैन्य ताकत में क्या है, तो सैन्य ताकत में है आपका चौथा स्थान पे। तो सैन्य ताकत में क्या है तो कितने स्थान पे है, चौथे स्थान पे है। अगला, टोक्यो ओलंपिक के संचालन समिति के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? शिंजो आबे को, योशिहिडे सुगा को, शिको हाशिमोतो को या तारो कोना को? जो टोक्यो ओलंपिक में संचालन समिति के अध्यक्ष Shinzo Abe, Yoshihide Suga, Seiko Hashimoto को या तारो केन को, बताइए। टोक्यो जापान में शिंजो आबे को अभी भारत का, जो जापान के हैं शिंजो आबे को भारत का पद्म विभूषण पुरस्कार से भी दिया गया है। और ठीक है, और शिको हाशिमोतो जो हैं, शिको हाशिमोतो जो हैं आपके, शिको हाशिमोतो जो हैं उनको टोक्यो ओलंपिक के संचालन किया गया। अब रहा बात की जो टोक्यो ओलंपिक हुआ 2021 में, इसमें भारत का स्थान अड़तालीसवां है। भारत का स्थान कौन सा है? अड़तालीसवां है और प्रथम स्थान पे अमेरिका है। इस बातों को भी आप ध्यान में रखिएगा। तो इसमें भारत ने एक गोल्ड मेडल लाया है। तो एक गोल्ड मेडल किसके द्वारा लाया गया है? तो नीरज चोपड़ा के द्वारा लाया गया है। किसके द्वारा? नीरज चोपड़ा के द्वारा भाला फेंक में लाया गया, याद रखिएगा। और टोक्यो ओलंपिक की अगर बात कहा जाए तो ओलंपिक आपको बताए थे कि ओलंपिक का आयोजन कहाँ कहाँ कैसे कैसे किया जा रहा है। तो आपको बताए थे कि प-, इससे पहले रियो में हुआ था, अब टोक्यो में हुआ, उसके बाद पेरिस फ्रांस में होगा। कहाँ होगा? रीटो, उसके बाद पेरिस में होगा, उसके बाद पेरिस में होगा, उसके बाद लॉस एंजलिस में होगा। तो यह हुआ था कहाँ? 16 में हुआ था, 2016 में रियो डी जेनेरो में हुआ था, 20 में होने वाला था टोक्यो में, लेकिन हुआ 21 में, अगला होगा 24 में और फिर उसके बाद 28 में। तो रियो में, रियो डी जेनेरो ब्राजील में हुआ था, टोक्यो जापान 21 में हुआ है, अब अगला 24 में होगा पेरिस में, लॉस एंजलिस में 28 में। यह सारे के सारे क्या हैं आपके ग्रीष्मकालीन ओलंपिक था, ठीक है, ग्रीष्मकालीन ओलंपिक था। तो यह था बत्तीसवां, यह टोक्यो ओलंपिक तैंतीसवां है, यह चौंतीसवां था और यह क्या है पैंतीसवां था। तो याद, याद रखिएगा। अब रहा बात के, अ, शीतकालीन हो गया तो ग्रीष्म, अ, सॉरी, ग्रीष्म, ग्रीष्मकालीन हो गया तो शीतकालीन ओलंपिक भी पूछता है, तो शीतकालीन ओलंपिक कहाँ होगा? तो याद रखिएगा एगो तो चीन में होगा, कहाँ होगा? एगो चीन में होगा। और यह तो ग्रीष्मकालीन था, शीतकालीन में कहता है तो जो शीतकालीन ओलंपिक कहता है तो शीतकालीन ओलंपिक का क्रम है चौबीसवां, चौबीसवां होगा 2022 में, कब होगा? चौबीसवां शीतकालीन ओलंपिक 2022 में होगा, जो कि बीजिंग के चीन में होगा। और, अ, पच्चीसवां जो होगा 2024 में होगा, जो कि इटली में होगा। कहाँ होगा? इटली में होगा। तो ये सारे के सारे आपके ओलंपिक से क्वेश्चंस बन सकते हैं। और आपसे पूछा था कि टोक्यो ओलंपिक के किसे चुना गया था, तो सीको हाशिमोतो को।
अगला, निम्नलिखित में से कौन किसको नॉस्कॉम की पहली महिला चेयरपर्सन ऑफ द के रूप में नियुक्त किया गया? रेखा शर्मा को, गीता देसाई को, रेखा मेनन को, अमृता सक्सेना को। आपको बताना है कि किन्हें नॉस्कॉम, जो नॉस्कॉम है उनके लिए महिला चेयरपर्सन के रूप में नियुक्त किया गया है। महिला चेयरपर्सन के रूप में किन्हें नियुक्त किया गया है? तो जल्दी से बताइए कि महिला चेयरपर्सन के रूप में किसे नियुक्त किया गया है। तो नॉस्कॉम के पहली महिला चेयरपर्सन के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो वे हैं आपके कौन, बताइए जल्दी से। रेखा शर्मा को। रेखा मेनन भी हैं, अच्छा रेखा मेनन, सॉरी रेखा मेनन को। तो नॉस्कॉम की पहली महिला चेयरपर्सन ऑफ द कौन बनी है? तो रेखा मेनन बनी है, याद रखिएगा। तो ये थे आज आपके, ये थे क्या आज आपके लास्ट क्वेश्चंस थे इस सेशंस का। तो ये रहा आज आपका 50 क्वेश्चंस। तो ये थे आपके current affairs का और यह था आपका साइंस का क्वेश्चन। तो जिन व्यक्ति को अच्छा लगा होगा वीडियो को लाइक कर देंगे और कल से अपने साथ और बच्चों को जोड़ने का प्रयास करेंगे। तब तक के लिए सभी लोगों को good bye, take care, bye bye, शुभ रात्रि। फिर मिलते हैं रात्रि 9 बजे कल के सेशन के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।